हेलो डियर स्टूडेंट्स, चलिए भाई आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले, इस बैच को स्टार्ट करने से पहले हम एक बार देख लेते हैं कौन कौन मेरे साथ जुड़ा है। और मैं एक बार पहले ये भी देख लेता हूँ कि आप मेरा ऑडियो वीडियो सभी तक पहुँच पा रहा है। एक बार सभी मेरे को सुन पा रहे हैं तो एक बार यस हेलो बोल दीजिएगा भाई आप लोग। थोड़ा वेट कर लेते हैं भाई, स्टार्ट करेंगे अभी session और ऑलमोस्ट मैं आप लोगों को physics पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। nsejs का सिलेबस आज से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। क्या मेरी ऑडियो वीडियो सही आ रही है, एक बार चेक कर लेता हूँ। ठीक है, हेलो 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 भाई, ठीक है। तो जैसा कि आप लोग टाइटल में मेरा नाम पढ़ चुके हो, मैं आशीष, ऑलरेडी प्लस एजुकेटर। आप लोग में से ऐसे कितने बच्चे हैं जो मेरे साथ पहले से पढ़ चुके हैं, ऑनलाइन में कितने सारे बच्चे जो है मेरे साथ स्टडी कर चुके हैं, कौन सा ऐसे कितने बच्चे हैं जो मेरे साथ फिजिक्स फाउंडेशन लेवल की ऑलरेडी पहले कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। हेलो बोलिएगा। I think so देखो मैं आप लोगों के कमेंट के भी रिप्लाई करूंगा, ठीक है। Which chapter you covered in this lecture, भाई देखो मैं सब कुछ अभी आप लोगों को बताने वाला हूँ किस किस तरीके से हम क्लास रखेंगे, मैं कहाँ से स्टार्ट करूंगा और आप लोगों के लिए physics आपको कैसे कंप्लीट करना है, ठीक है। तो, तो उसका लिए थोड़ा सा वेट करिए, एक बार सारे बच्चों को जाने देते हैं। आप लोग सारे बच्चे एक बार शेयर कर दो जिससे कि आपके फ्रेंड्स भी हम आज की क्लास में जुड़ पाए। I am student, okay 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 Talib भाई, ठीक है, अच्छा रहेगा आप लोग यार अपने नाम बताया करो, अच्छा रहेगा, ठीक है। देखो सबसे पहले हम लोग ऑलरेडी आप लोगों को बता चुके हैं कि NSC what is NSEJS IJSO की आप लोगों को तैयारी कैसे करनी है, ठीक है। पूरा मैंने आप लोगों को डिस्क्राइब किया था कि किस तरीके से मास और एक मेरिट टेंडर सब कुछ क्या कैसे बनता है ना, ये ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। आज हम लोग जो स्टार्ट करने वाले हैं, I think so अभी सभी को मेरा वॉइस जो है बिल्कुल क्लियर आ रहा होगा, ठीक है। वॉइस कमिंग वेरी स्लो, अभी आ रहा है भाई वॉइस फिक्स, अभी सही आ रहा है, ठीक है ठीक है ठीक है, it's it's okay okay okay. चलो भाई एक बार सारे बच्चे मेरे ऑडियो वीडियो सभी को सही आ रही है तो यस ओके वेरी गुड। देखो nsejs बैच स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि physics में हम लोग किस तरीके से और कहाँ से सिलेबस स्टार्ट करने वाले हैं। देखो पूरी डिटेल आप लोगों को मिल चुकी है एक वीडियो में, हम लोग बता चुके हैं मैं physics का सिलेबस किस तरीके से आपको nsejs में कौन-कौन सा चैप्टर आपको वेटेज देगा, किसमें कितने क्वेश्चंस आते हैं और किस चैप्टर से आप लोगों को शुरुआत करनी है। हालांकि आप लोग टाइटल पढ़ चुके हो basic mathematics, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं basic mathematics में स्ट्रेट लाइन से हम आज शुरुआत करेंगे, ठीक है। लेकिन आप कहोगे सर basic mathematics के सीधे क्वेश्चंस आते हैं क्या? तो भाई सीधा क्वेश्चन नहीं आते हैं। और जितने भी बच्चे मेरे साथ पढ़ रहे हैं भाई आप लोग कॉपी पेन लेकर बैठ जाओ और आपको नोट्स साथ के साथ प्रिपेयर करने हैं।
साथ के साथ मैं आप लोगों को क्वेश्चंस प्रैक्टिस भी कराऊंगा, जितना मैं लिखाऊंगा उतना आप लिखिए, क्योंकि ये एक बेस्ट एनालिसिस पर मैंने आप लोगों के लिए सिलेबस डिजाइन किया है और उसी के अकॉर्डिंग हम लोग लेक्चर प्लान करने वाले हैं। ठीक है, आप लोगों के जो भी क्वेश्चंस हो मैं आप लोगों के क्वेश्चंस के आपके चैट का मैं जवाब जरूर दूंगा। ठीक है, तो nsejs का सिलेबस हम लोग फिजिक्स में कंसीडर करें तो वो कुछ basic mathematics से हम लोग स्टार्ट करेंगे। basic mathematics में मैं आपको straight line, trigonometric functions, trigonometry, ठीक है, ट्रिग्नोमेट्रिकल ग्राफ्स, डिफरेंशिएशन, इंटीग्रेशन, ये सारी चीज़ें हम लोग करने वाले हैं। बाइनोमियल थ्योरम का यूज होता है तो वहाँ भी हम लोग करेंगे। कुछ आइडेंटिटीज होती हैं वो आप लोगों को पता होनी चाहिए, क्योंकि फिजिक्स में जब तक आप लोगों का मैथ वाला पोर्शन स्ट्रांग नहीं होगा तब तक आप लोग फिजिक्स में कंफर्टेबल नहीं हो पाएंगे। ठीक है, इसलिए आपको basic mathematics, वो सारी basic mathematics मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ जो आपके लिए फिजिक्स के लिए जरूरी है। विदाउट basic mathematics आप लोग फिजिक्स को इम्प्रूव नहीं कर पाओगे। तो basic mathematics में क्या है, किस तरीके से लेक्चर रहेंगे, वो मैं आप लोगों को आज अभी स्टार्ट करेंगे तो मैं स्टार्टिंग में ही आपको बता दूंगा कि basic mathematics आज हम स्ट्रेट लाइन से स्टार्ट कर रहे हैं। कल हमारा session जो होगा वो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस पे होगा, नेक्स्ट session जो है वो डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन पर होगा। तो चार से पांच सेशंस आप लोगों को basic mathematics में मिलेंगे। वहीं यूनिट एंड डायमेंशंस आप लोगों के लिए सारी, देखो भाई यूनिट डायमेंशन क्या क्या है, क्योंकि डायमेंशन से यूनिट से क्वेश्चन, डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों को नहीं मिलता है, लेकिन ये वो चैप्टर है जिसके बिना फिजिक्स को समझ पाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ठीक है, वहीं हम लोग बात करें वेक्टर। अब देखो वेक्टर के वेक्टर के क्वेश्चंस वेक्टर बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। ठीक है, इसलिए ये तीनों चैप्टर आप लोगों को पढ़ना जरूरी है, क्योंकि यहाँ फिजिक्स आप लोगों की ये तीन चैप्टर चलाएंगे। वहीं हम लोग स्टार्ट करेंगे आप लोगों के काइनेमेटिक्स से। हालांकि आप लोग देखते हो नाइन्थ में आपका फर्स्ट चैप्टर है मोशन, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग देखें, लेकिन आपको यहाँ पर काइनेमेटिक्स में पढ़ना है रेक्टिलिनियर मोशन, प्रोजेक्टाइल मोशन और रिलेटिव मोशन। ऑलमोस्ट यहाँ से दो से तीन क्वेश्चन आप लोगों को मिलते हैं। ठीक है ना, ये बहुत अच्छा चैप्टर है, आपको क्वेश्चंस मिलेगा ही मिलेगा। वहीं हम बात करें force and Newton's laws of motion, यहां से आपको क्वेश्चन मिलेगा। फ्रिक्शन का ऑलमोस्ट एक क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलता है। वर्क, एनर्जी एंड पावर, ये क्वेश्चन, ये चैप्टर से भी आपको एक से दो क्वेश्चन मिलेंगे। वहीं सर्कुलर मोशन का एक क्वेश्चन ऑलमोस्ट आपको देखने के लिए मिलेगा। ग्रेविटेशन से, ग्रेविटेशन से भाई दो से तीन क्वेश्चन आप लोगों को आराम से देखने के लिए मिलते हैं। तो ग्रेविटेशन यहाँ पर क्वेश्चन, बच्चे क्वेश्चंस ग्रेविटेशन वाले में फंसते हैं, तो ग्रेविटेशन पोर्शन पे हमारा आप लोगों के लिए फोकस रहेगा और आपको इसको स्ट्रॉन्ग भी करना है। वहीं अगर हम बात करें फ्लूइड की, तो फ्लूइड एक कंफ्यूजिंग करता है आप लोगों के लिए। यहाँ पर भी हम लोग देखेंगे तो एक, एक क्वेश्चन ऑलमोस्ट आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा।
ठीक, वहीं टेंथ पोर्शन से आप लोगों को मैं पढ़ाएंगे electrostatic, electricity, magnetic effect of current and EMI, वहीं ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स जो आप लोग टेंथ में पढ़ते हो वाला पोर्शन। वहीं एनसीईआरटी में आप देखोगे तो आपका हीट वाला चैप्टर नहीं है, वहीं साउंड भी, साउंड जो है वो नाइन्थ का चैप्टर है, टेंथ का नहीं है। तो इन साउंड सबसे लास्ट में हम लोग लिखेंगे, साउंड से भी एक क्वेश्चन ऑलमोस्ट आपको देखने के लिए मिलता है। हीट, हीट से भी क्वेश्चन आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन आप लोग नाइन्थ में देखते हो, टेंथ में देखते हो, ये चैप्टर है ही नहीं, लेकिन आपको पढ़ना है फॉर nsejs। ठीक है, अब आप लोगों को कौन सी बुक पढ़नी है, क्या कैसे अपनी तैयारी रखनी है, और उससे पहले भी सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट ये है कि आप लोग अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर लीजिएगा। अब देखो जो बच्चे फाउंडेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए कोई बात ही नहीं है भाई, आप लोग कर सकते हो, जितना नॉलेज आप लोग ले सकते हो वो लीजिए, बहुत अच्छी बात है। लेकिन यदि आप nsejs के लिए ओरिएंटेड अगर आप पढ़ाई कर रहे हो, nsejs आप लोगों को एग्जाम क्रैक करना है, तो पहले आप लोग अपनी एलिजिबिलिटी चेक कर लीजिए, उसके बाद आप लोग सेशंस में आइए। सेशंस में आप लोगों को बहुत सबसे बड़ा कंफ्यूजन क्या होता है कि सर ये कोर्स हमारे लिए है या नहीं है। सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आते हैं ना, वो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यही होता है कि सर हमारे लिए क्वेश्चन है या नहीं है, सर ये हमारे लिए बैच है या नहीं है। तो मैं आपको एक सिंपल वर्ड में जवाब दे देता हूँ, भाई ये बैच nsejs यानी कि IJSO फर्स्ट स्टेज को टारगेट करेगा और आप लोग इसके लिए एलिजिबल हो तब आप लोग प्रिपेयर कर सकते हो। आप यदि फ्यूचर में जेई देना चाहते हो तो आप उस लेवल का फाउंडेशन आपको तैयार करना है, आप लोगों के लिए बैच है। फिर बच्चे कहेंगे सर ये हमारे लेवल पर, अ, हमारे लेवल से ऊपर जा रहा है या फिर हमारे लेवल तक है या फिर हमारे लेवल से कम है। तो भाई समझ लीजिए ये nsejs को टारगेट करते हुए कोर्स है और उसी लेवल को हम हिट करेंगे, उसी लेवल के क्वेश्चंस और उसी लेवल से आप लोगों को यहाँ पर कंटेंट मिलेगा, वही स्पीड होगी, क्योंकि हम लोग आप लोगों का nsejs का जो सिलेबस है ऑलमोस्ट, अ, अक्टूबर के मिड तक खत्म करेंगे। हमारी प्लानिंग है कि फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर तक आप लोगों को पूरा nsejs का सिलेबस खत्म कराएं। ठीक है, देन अभी आप लोगों का अगर कोई क्वेश्चन है तो पूछ लीजिए, अदरवाइज हम आज का session स्टार्ट करेंगे basic mathematics के साथ। ठीक है, basic mathematics में किस तरीके से हम लोग पढ़ने वाले हैं, हम क्या पढ़ेंगे वो चीज़ मैं आपको बताऊंगा, लेकिन सारे बच्चे कॉपी पेन लेके बैठ जाओ भाई, ये कोई आप लोगों के लिए स्पीच नहीं सुन चल रही है जिसको आप लोग सुनते रहो। ठीक है, जो चीज़ मैं लिखाऊंगा उसके लिए वेल मेंटेन्ड आप लोग नोट्स तैयार करो। चलिए देखिए, सबसे पहले basic mathematics में हम बात करें तो कार्टेशियन प्लेन। ठीक है, अब कार्टेशियन प्लेन हालांकि आप लोग मैथमेटिक्स में पढ़े होंगे, this is the x axis, अभी कुछ बच्चे क्वेश्चन, किसी का बुक प्रेफरेंस, बुक प्रेफरेंस भाई बताऊंगा, पक्का बताऊंगा तुम लोगों को, बुक प्रेफरेंस भी बताऊंगा, कौन सी बुक से क्वेश्चंस करने हैं, कैसे आप लोगों को प्रैक्टिस करनी है, वो सारी जवाब हम लोग आपको दे देंगे, ठीक है ना, उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको क्वेश्चंस भी इस सेशंस में रहेंगे, लेक्चर प्लान भी रहेगा, क्वेश्चंस भी आप लोगों के लिए रहेंगे, ठीक है, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन जो क्लास में पढ़ाया जाए उसका नोट्स आप लोग को तैयार करना है साथ के साथ। वहीं हम लोग कार्टेशियन प्लेन में सबसे पहले बात करते हैं, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट प्लेन, जिसमें हम लोग एक्स और वाई एक्सिस की बात करते हैं। यहाँ हम लोग इस पॉइंट को हम लोग ओरिजिन बोलते हैं, ऑलमोस्ट सारे बच्चे जानते हैं कि इस पॉइंट को हमने क्या बोला, ओरिजिन बोला। जब हम लोग ओरिजिन से राइट साइड में मूव करते हैं तो उस डिस्टेंस को आप लोग पॉजिटिव कंसीडर करते हो। वहीं ओरिजिन से आप लोग अपवर्ड मूव करते हो तब भी आप लोग क्या लेते हो, पॉजिटिव लेते हो। वहीं ओरिजिन से आप लोग लेफ्ट मूव करोगे तो इसको नेगेटिव, वहीं ओरिजिन से अगर आप डाउनवर्ड मूव करते हो तो इसको भी आप लोग क्या करते हो, नेगेटिव कंसीडर करते हो। अब ये कार्टेशियन प्लेन क्यों पढ़ना जरूरी है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन उससे पहले हम एक पॉइंट को समझने की कोशिश करते हैं भाई कि इस वाले x एंड इसको हम लोग y बोले और इसको हमने क्या बोला, x डैश बोला और इसको हम लोग y डैश, ठीक। तो इसको हम लोग बोलते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट, इसको हम लोग बोलेंगे second quadrant, this is the third quadrant, या sorry third, and this is fourth quadrant. अब देखिए हम किसी भी क्वाड्रेंट में हम लोग जब कोऑर्डिनेट्स को प्लेस करते हैं, मानकर चला मैंने कि कोई एक पॉइंट है हमारे पास में ए, या फिर इस लोकेशन पर हम लोगों ने बात करी, दिस इज ए समथिंग, कोई पॉइंट है, इसके हमने कोऑर्डिनेट यहाँ पर लिखने हैं। तो आप कोऑर्डिनेट किस तरीके से लिखते हो भाई? आ, भाई डेली वीक में सिक्स डेज का आप लोगों की क्लासेस रहेंगी, केमिस्ट्री और physics का अरेंजमेंट होगा, ठीक है। अब देखो इसके कोऑर्डिनेट आप लोग कैसे लिखते हो, यहां आप लोगों को कोऑर्डिनेट लिखने का तरीका कि आप इसमें ए पॉइंट पर कितना एक्स पर मूव किए, एंड अब इसके लिए आप क्या देखते हो, दूसरा पॉइंट कि ए पर हम लोग ओरिजिन से कितना ऊपर मूव किए, दिस इज द वाई। अब इसको आप लोग डिनोट करना चाहते हो तो कैसे डिनोट करोगे, एक्स कॉमा वाई, कुछ इस तरीके से। अब इसमें आप लोगों को मैंने बताया कि जब भी हम लोग ओरिजिन से राइट जाएंगे तो इसको पॉजिटिव एक्स लेंगे, एंड ओरिजिन से अपवर्ड जाएंगे तब भी हम पॉजिटिव लेंगे। तो यहां पर आपको जो साइन मिले वो क्या मिलता, पॉजिटिव एंड पॉजिटिव मिलता है एक्स एंड वाई के लिए। वहीं हम लोग रिप्रेजेंटेशन कुछ इस तरीके से होता है। तो एंड यहां बात करें तो भाई देखो एक बात बताओ, जब ओरिजिन से हम लोग लेफ्ट आएंगे तो वो क्या होगा, नेगेटिव होगा। वहीं हम ओरिजिन से ऊपर जाएंगे तो दिस इज द पॉजिटिव।
ठीक, नीचे हम लोग आते हैं तो नीचे हम लोग देखेंगे कि जब हम x में भी नीचे जा रहे हैं तब भी नेगेटिव आ रहा है, और x में सॉरी y में जब हम नीचे जा रहे हैं तब नेगेटिव आ रहा है, वहीं ओरिजिन में हम लोग लेफ्ट मूव कर रहे हैं तो this is also negative, this is also negative. यानी कि ये साइन हम लोगों को पता होना चाहिए कि किस क्वाड्रेंट में हम लोग किस तरीके से रिप्रेजेंटेशन देते हैं। वहीं फोर्थ क्वाड्रेंट की हम लोग बात करें तो फोर्थ क्वाड्रेंट में आप लोग देखिए कि x में आप लोग राइट में मूव करते हो तो दिस इज द पॉजिटिव, वहीं ओरिजिन में आप लोग लेफ्ट आते हो तो this is the minus. Then आपको ये साइन पता होना चाहिए कि किस कोऑर्डिनेट, अ, कैसे कोऑर्डिनेट्स को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, किसके सामने किस तरीके का साइन सिंबल हम लोग लेंगे। अब ये coordinate, sorry, Cartesian coordinate plane जो हम लोग पढ़े हैं, इसका यूज क्या है, इसको हम लोग किस तरीके से देखने वाले हैं। ठीक है, आई होप आप लोग साथ के साथ नोट कर रहे हो। मूव करता हूं मैं नेक्स्ट पॉइंट पर। देखिए भाई, जो हमने अभी कार्टेशियन प्लेन लिया, इसमें हम क्या करते हैं, हमने कार्टेशियन प्लेन बनाया समथिंग कुछ इस तरीके से। This is the x, this is the y, and यहां भी आप लोग रिप्रेजेंटेशन ले सकते हो, but this is the origin हमने यहां से लिया। हमने कोई एक पॉइंट लिया इस पॉइंट पर, और दूसरा पॉइंट हमने कहां, कहां कंसीडर किया, इस पॉइंट पर। हमने टू पॉइंट्स कंसीडर किए, एक तो x and sorry x sorry ये पॉइंट हमने लिया कि एक तो ए पॉइंट ले लिया, दूसरा पॉइंट हमने क्या लिया, this is the B point. Two points हम लोगों ने कंसीडर कर लिए। ठीक है भाई, किसी को कोई पॉइंट थोड़ा समझ में नहीं आए तो आप लोगों को पेशेंस रखना है, धीरे धीरे सारी चीजें समझ में आएंगी। ठीक है, हाँ यूजफुल होगा भाई एनटीएसई के लिए, आप लोगों के क्वेश्चंस आ रहे हैं। अब देखो समझिएगा बेटा, one second, something is doing wrong, please wait. अब देखिए बेसिकली हम लोग क्या करते हैं, वन सेकेंड, अब देखिए सबसे पहले हमने क्या लिया, एक कार्टेशियन प्लेन बनाया कुछ इस तरीके से, x and this is the y। अब यहां हमने कोई एक पॉइंट लिया ए एंड दूसरा पॉइंट कुछ इस तरीके से हमने यहां लिया बी। इसके जो हम लोग कोऑर्डिनेट मेंशन किए कि कोई ए पॉइंट है, इसके हमने देखा कि x one comma y one, वहीं हम लोग बी के लिए लिए तो this is the x two y two. अब कोऑर्डिनेट लेने का तरीका मैंने आपको बताया था कि कोऑर्डिनेट हम लोग किस तरीके से लिखते हैं और कैसे हमें लेकर चलना है, ठीक है। अब इस तरीके से देखो, वन सेकेंड प्लीज, इस क्लास नाइन्थ और टेंथ आर नेसेसरी। भाई देखो अगर nsejs आप लोगों को क्रैक करना है तो आप लोगों को हाई लेवल पर जो पहले नंबर तो आप लोगों को एलिजिबिलिटी चेक करनी है, वीडियो जाकर देख लो जिसमें आप लोगों को ये क्लियर हो जाएगा कि किसके लिए ये कोर्स है, किस लिए किस कितने बच्चे जो है इसको देखने की कोशिश करेंगे तो उनको बेनिफिट मिलेगा, ठीक है ना। और एस सी वर्मा वॉल्यूम की, देखो भाई एस सी वर्मा के जो क्वेश्चंस हम आप लोगों को बता देंगे कौन कौन से क्वेश्चंस करने हैं। टाइमिंग बेटा हमारी यही रहेंगी, आप लोगों को I hope मैंने जवाब दिया। अब देखो कोऑर्डिनेट हम लोगों ने कुछ इस तरीके से लिए, एक पॉइंट ले लिया हमने ए, दूसरा पॉइंट लिया हमने बी। अब कोऑर्डिनेट ए लिया और दूसरा कोऑर्डिनेट बी लिया। अब हमने क्या कहा कि इस ए और बी के बीच की डिस्टेंस बताइए, क्या बताओ, ए और बी की डिस्टेंस बताइए। तो डिस्टेंस बताने के लिए आपके पास में क्या है, किस तरीके से बताओगे, तो then इसमें आप लोगों को जो कोऑर्डिनेट है हमारे पास कार्टेशियन प्लेन जो है वो आप लोगों को हेल्प करेगा। अब वो किस तरीके से हेल्प करेगा वो मैं आपको बता देता हूं। देखो हम लोग क्या करते हैं, एक लाइन ड्रॉ करते हैं, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं। क्या करते हैं, हमने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया एक्स पर। तो अभी आप लोगों को इससे पता चला कि ये जो ए पॉइंट है ओरिजिन से एक्स पर कितना मूव किया है। वहीं दूसरा पॉइंट हम लोग क्या करते हैं, ये पॉइंट को हम लोग कुछ इस तरीके से यहां पर भी डैश डैश बना लेते हैं, यानी कि हमने एक देखा कि ये भी एक दूसरे ये परपेंडिकुलर है। अब हमें ये पता चला कि ये जो x पर कितना मूव किया है और y पर कितना मूव किया है। ये जो डिस्टेंस है आप लोगों को दिख रही है y पर और ये आप लोगों को x1 दिख रही है, ठीक है ना। तो इसको हमने बोला x1 और this is the y1, लेकिन ये परपेंडिकुलर होने चाहिए। अब दूसरा पॉइंट हम लोग क्या देखते हैं कि b point जो हमने कंसीडर किया है, जो b point हमने कंसीडर किया, अब इसके लिए भी वही सेम मेथड अपनाएंगे। हम लोगों ने b के लिए लिया तो एक परपेंडिकुलर इस तरीके से ड्रॉ किया। I hope आप लोगों को ये प्रॉब्लम नहीं होगी कि बी से हमने ड्रॉ किया तो हमने क्या देखा कि जो बी पॉइंट है वो वाई एक्सिस पर कितना मूव किया है। वहीं हम लोग क्या करते हैं, हमने क्या किया इस जगह पर देखा तो ये क्या आप लोगों को बताएगा कि एक्स पर कितना मूव कर रहा है और वाई पर कितना मूव किया।
यानी कि आप लोगों को ये प्लेन जो है वो किस तरीके से देखो, अब समझना ध्यान से, एक बार ध्यान यहाँ पर देखिएगा कि जो ए कोऑर्डिनेट को हमने लिखा है, ए कोऑर्डिनेट को हमने रिप्रेजेंट किया है, तो यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है ये क्या है, एक्स वन है, और जो वाई वन क्या है, ओरिजिन से ऊपर तक की वाई वन है। वहीं अगर हम बात करें कि बी पॉइंट के लिए, तो बी पॉइंट के लिए एक्स पर ये कितना है, ओरिजिन से बी पॉइंट एक्स टू आगे है, और वहीं वाई पर कितना है, वाई टू आगे है। अब आपसे पूछी जा रही है ए बी की डिस्टेंस बताओ, क्या बताइए, ए बी की डिस्टेंस बतानी। तो ए बी की डिस्टेंस बताने के लिए हम लोग कौन सा मेथड यूज करेंगे यहाँ पर, वो आपको देखना है। अब देखो ए बी की डिस्टेंस बतानी है आप लोगों को, ए बी। Then आपके पास एक विजुअलाइज हो रहा होगा आपको एक यहाँ पर राइट ट्राइंगल। अब जो राइट ट्राइंगल आप लोगों के पास है तो एक थ्योरम आप लोग जानते हो, पाइथागोरस थ्योरम। तो क्या मैं इसमें से इस ट्राइंगल को अलग कर सकता हूं? क्या क्या इस ट्राइंगल को मैं अलग कर सकता हूं? यदि आप लोग नहीं भी करना चाहते कोई फर्क नहीं पड़ता, आप यहीं उसको कंसीडर कर सकते हो। लेकिन मैं क्या करता हूं, इस ट्राइंगल को अलग कर लेता हूं, जिससे मेरे को थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। मानकर चला मेरे पास में ये जो पॉइंट आया है, इस पॉइंट को मैंने आ, ये जो पॉइंट मेरे पास में क्या है, बी है, ये मेरे पास में क्या है, ए है, ये क्या है मेरे पास, सी। अब राइट ट्राइंगल है, अब मेरे को बताना क्या है, ए बी की डिस्टेंस बतानी है। क्या बतानी है मेरे को, ए बी की डिस्टेंस बतानी है। इसके मैंने कोऑर्डिनेट देखे तो x one comma y one, और इसके कोऑर्डिनेट मैंने देखे तो this is the x two comma y two. क्या, x two comma y two, कुछ इस तरीके से मैंने कंसीडर किया। अब एक बात बताइए, जब मैं इस इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स की बात करूं तो ये कोऑर्डिनेट कैसे निकाल सकते हो, मैंने अभी अभी बताया। अब देखो ये इंटरसेक्शन है, तो आपने देखा कि यहां से और यहां तक हम कितना मूव किए बेटा, यहां से यहां तक आप मूव किए हो एक्स वन, कितना एक्स वन मूव किए हो, और यहां पर आप कितना मूव किए हो, यहां तक कहां कितना मूव किए हो बेटा, या ये वाली डिस्टेंस क्या है आप लोगों को वाई वन, क्या है ये, क्या है आप लोगों को, सॉरी वाई टू। ये अब देखो ये वाली डिस्टेंस जो है वो क्या है, वाई वन है, और यहां पर ये क्या है आप लोगों के लिए, वाई टू। क्यों? क्योंकि यहां से और यहां तक के कोऑर्डिनेट, बी पॉइंट के कोऑर्डिनेट, तो आप इसको क्या लिख सकते हो, y two, x one comma, अब सी पॉइंट, अब देखो इसको अगर मैं सी पॉइंट बोलता हूं तो सी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स क्या हो गए, x one comma y two. Is it clear? सभी को पॉइंट समझ में आया? अब आपसे पूछी जाए ये वाली डिस्टेंस, तब आप बता सकते हो। सर आपसे ये डिस्टेंस पूछी जाए तब भी आप बता सकते हो। उसके बाद इस डिस्टेंस की निकालने की बात की जाए तो आप लोग ये भी निकाल सकते हो। ए बी का स्क्वायर आप कैसे निकालते हो, ए सी का स्क्वायर प्लस BC का स्क्वायर। अब कौन सी थ्योरम लगाइए, पाइथागोरस थ्योरम हमने अप्लाई किया यहाँ पर। पाइथागोरस थ्योरम से आप जानते हो कि hypotenuse square equals to base square plus perpendicular square, ठीक है। इस पॉइंट से हमें क्या मिला, जो ए बी स्क्वायर है वो हमारे कुछ इस तरीके से इक्वली होगा, है ना। पाइथागोरस तो I hope मुझे नहीं लगता कि किसी को दिक्कत होनी चाहिए। वहीं अगर हम किसमें बात कर रहे हैं, देखो अब इसकी बात करें, ये वाली डिस्टेंस अब आपको नहीं पता तो आपने क्या करना है, पहले बीसी को निकालना है। अब बीसी कैसे निकालोगे बेटा, वाई टू में से बीसी, सॉरी आपको बीसी निकालनी है और ये निकालनी है एबी, सॉरी एसी, एक निकालनी है आप लोगों को एबी, सॉरी आपको निकालना है पहले एसी और एक निकालना है बीसी, ये उसके बाद में आप लोगों की निकल कर आएगी, क्योंकि यहाँ पर A B square equals to A C square plus B C square. अभी आप लोग राइट ट्रायंगल पढ़े हो ए बी सी, जिसमें आप लोग इसको ए बना देते हो, बी बना देते हो, इसको सी बना देते हो भाई, लेकिन ध्यान रखो कि हमने किस पॉइंट को क्या लिखा है, ये चीज ध्यान रहनी चाहिए आपको, तभी तो निकाल पाओगे, अदरवाइज आप लोगों के लिए क्या हो जाएगा, रटने वाली चीजें हो जाएँगी, ठीक है। ओके बेटा माही, आप क्लास नाइन्थ में मेरे साथ पढ़े हो ना, क्लास नाइन्थ में तो मेरे साथ पढ़े हो ना। अब देखो, अब मैं क्या कहता हूं कि एसी को निकालो, एसी तो y1 में से y2 को माइनस करोगे ना, आप क्या करोगे, ए बी सॉरी एक सेकेंड, वन सेकेंड। अब देखो बीसी आपने निकालनी, पहले हमने बीसी को लिखा, तो बीसी क्या होगी बेटा, x2 minus x1, इसमें से इसको माइनस करना है। वहीं आप लोगों से बोली जाए बीसी हो गया, अब एसी की बात की जाए तो बेटा एसी क्या होगी सर, y1 में से y, y1 में से y2 को माइनस कर दो। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सर यहाँ पर हमने y1 में से किया है, वहाँ हमने x1 x2 में से किया है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, आपने इसमें से इसमें कर दो चाहे इसमें से इसमें कर दो, क्यों, क्योंकि उसका रीजन अभी आगे देखोगे, क्योंकि स्क्वायर लगा हुआ है, ठीक है। अब आपसे पूछी जाए कि ए बी का स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर क्या, ए बी का स्क्वायर इक्वल्स टू क्या होगा, A C square plus B C square, यानी कि ए बी का स्क्वायर इक्वल्स टू हमने क्या किया भाई, ए सी कितना है y one minus y two का होल स्क्वायर प्लस जिस क्या है x two minus x one का होल स्क्वायर। अब इसको आप लोग क्या लिख सकते हो, ए बी निकालने के लिए आप लोग इस पाइथागोरस को लगा के आपने क्या अंडर रूट लगाया, अब अंडर रूट में आपने क्या किया y one minus का वाई टू का होल स्क्वायर कर दिया और इसको एक्स टू माइनस का एक्स वन। अब देखो ये क्या होता है, इसको हम लोग डिस्टेंस फॉर्मूला बोलते हैं। क्या बोलते हैं, distance formula. I hope distance formula clear होगा।
I hope आपको ये पॉइंट क्लियर होगा, I hope आप लोगों को ये पॉइंट क्लियर है कुछ इस तरीके से। अब देखो इसमें आप लोगों ने देखा कि, अ, जब आप लोगों ने y one minus y two देखा और दूसरी side x two minus y one minus y two देखा, x two minus x one देखा, इससे आप लोगों को एक छोटा सा कंफ्यूजन हो सकता है कि सर इसमें से इस डिस्टेंस को माइनस किया था तो ये क्या है, एक्स टू माइनस का एक्स वन है और ये वाली क्या है, वाई वन माइनस का वाई टू है। कुछ इस तरीके से आपको देखने के लिए मिलती है। लेकिन आपको यहाँ देखने के बाद कंफ्यूजन, सर ये कैसा फॉर्मूला हमारे लिए बन रहा है, डिस्टेंस फॉर्मूला। हम लोग तो कुछ ऐसे पढ़े हैं बेटा, कुछ बच्चों ने पढ़ा होगा तो वो कैसे पढ़ा होगा, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। बेटा इससे कोई फर्क नहीं पड़ना कि आपने x two minus x one किया है कि x one minus x two किया है, क्योंकि ऊपर लगा हुआ स्क्वायर, चाहे माइनस का आएगा अंदर तब पॉजिटिव हो जाएगा, चाहे पॉजिटिव होगा तो वो पॉजिटिव है ही, उसमें कोई फर्क आप लोगों को नहीं पड़ता। सेम एज इट इज यहाँ भी वही देखोगे तो यहाँ भी डिट्टो वही है कि आप वाई टू माइनस का वाई वन का स्क्वायर, चाहे y one minus y two गिरा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, माइनस ऑटोमेटिक पॉजिटिव हो जाएगा। क्लियर हुआ सभी को? सभी को पॉइंट क्लियर हुआ? अब देखो, अब इससे आप लोग कहोगे सर कोई क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन आता है क्या? इसका डायरेक्शन डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आता, लेकिन आप लोग जब काइनेमेटिक पढ़ते हो कि कोई पॉइंट, कोई बॉडी इस, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक मूव करती है, तो आप कैसे निकालोगे सर, उसको दिक्कत आती है सर, हम, हमने डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट पढ़ रखा है। जब डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट पढ़ा था तो आप लोग देखोगे कि सर हमने डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट पढ़ा, कोई बॉडी इधर गई, फिर हमने देखा कि वो पहले सॉरी हमारी ऐसे जाती है, फिर ऐसे जा देती है, फिर इसके बाद में हम क्या करते हैं सर यहाँ से यहाँ तक का लेते हैं कि कोई ए से बी गया, बी से सी गया। अब हम ये डिस्टेंस निकालते हैं, डिस्टेंस निकालने के पास हमारे पास मेथड नहीं होता। मान लीजिए चार है, यहाँ पर ये थ्री है, तो आप क्या कर देते हो इसको फोर का स्क्वायर प्लस का थ्री का square and this is the, मान लीजिए एसी का स्क्वायर। एसी कितना आ गया बेटा आपका, आप निकाल देते हो एसी जो निकल कर आता है आपका फाइव निकल के आता है। तो ये जो डिस्प्लेसमेंट आप लोग निकालते हो तो बहुत सारी हेल्प करेगा ये डिस्टेंस फॉर्मूला, आप लोगों को काफी जगह पर हेल्प करने वाला है, ठीक है। अब आप बोलोगे सर डायरेक्ट कोई क्वेश्चन आता है कि डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है, ये आप लोगों को हेल्प करेगा। I hope आप लोगों को कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा यहाँ पर। Then एक काम करते हैं, हम लोग एक क्वेश्चन लेते हैं, आपसे कहते हैं, सारे बच्चे जवाब देंगे। Find distance, find distance between, find distance between two points. क्या? टू पॉइंट्स। हमें दो पॉइंट के बीच में डिस्टेंस निकालनी है और वो पॉइंट कुछ इस तरीके से दे रखे हैं, one comma five and second दे रखा है टू कॉमा माइनस टू। अब आप लोगों को ये जो पॉइंट्स दे रखे हैं इनके बीच में डिस्टेंस निकालनी है। सारे बच्चे जवाब दे दो भाई, सारे बच्चे जवाब दे दो एक बार, ठीक है बेटा। अरित्र session स्टार्टिंग से देखो आपके क्वेश्चन का जवाब मिल जाएगा, बट कोई बात नहीं, मैं अभी आपको जवाब दे देता हूं। सर आपने बोला कि root fifteen, very good very good भाई, root fifty sorry fifty, very good, बहुत बढ़िया। देखो आपने क्या निकालनी है, डिस्टेंस निकालनी है। क्या निकालनी है? डिस्टेंस निकालनी है। डिस्टेंस का फॉर्मूला आप लोग पढ़, फॉर्म, डिस्टेंस फॉर्मूला मैंने आपको बताया, आपको याद नहीं रखना। आप क्या करोगे, आपने क्या करना है, इसमें से इसको माइनस कर दो। सर टू में से माइनस वन किया, टू में से माइनस वन किया, एक्स में से वाई कर दिया माइनस, इधर माइनस टू है, माइनस टू माइनस फाइव, हमने कुछ इस तरीके से कर दिया। सर ये जो है क्या बनता है हमारे लिए, वन का स्क्वायर होगा, इधर क्या होगा माइनस सेवन का स्क्वायर है, इससे हमारा क्या बना वन प्लस फोर्टी नाइन और that is root fifty. Sir जी इसके बीच की डिस्टेंस क्या है, रूट फिफ्टी है। क्या है इसके बीच की डिस्टेंस क्या है, रूट फिफ्टी है। I hope ये वाला पॉइंट सबको क्लियर। अब कुछ बच्चे क्या करते हैं, कुछ बच्चे सर आपने ही तो बोला था कि चाहे x2 minus का x1 कर दो, चाहे x1 minus का x2 कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन बच्चे क्या करते हैं वो मैं आपको बताता हूं, इस वाले को तो 2 कंसीडर करेंगे, इस वाले में से ये माइनस वन कर देते हैं। भाई y में से x minus नहीं करना और ना ही x में से y minus करना, x में से x ही तो माइनस करोगे। मैं एक बात बताओ, मैं ऐसे मूव करता हूं और नीचे किसी सरफेस पर मूव करता हूं तो सरफेस पर और एक मैं दीवार पे, मान लीजिए जो है सर दीवार मैं क्या चढ़ूं, चींटी को ही दीवार पे चढ़ती है, है ना, वॉल पे जब चढ़ती है तो आप देखो सोचिए, तो जो, जो वॉल पर जो डिस्टेंस कवर करी है उसमें से ही तो उसको माइनस करोगे। अब आप इसमें से इसको तो माइनस नहीं करोगे ना, तो इसी तरीके से है आप x में से x की वैल्यू को माइनस, x के x में से माइनस कीजिए, y में से y का माइनस करिए, बड़ा सिंपल है, ठीक है। I hope आप लोगों को जवाब मिला। किसी बच्चे को कोई कंफ्यूजन, मुझे नहीं लगता कि किसी को कोई कंफ्यूजन होगा। कंफ्यूजन है तो पूछ लीजिएगा, ठीक है। अब आप कहोगे सर नहीं, हम एक काम करते हैं, आपने जो बताया था अभी कि किसी में से कुछ भी माइनस कर लो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो करके देख लो ना क्या फर्क पड़ता है, है ना, करके देख लेते हैं एक बार। कैसे हमने देखा, हमने देखा कि पहले हमने क्या माइनस किया था, पहले भाई देखो इसको माइनस कर देते हैं, पता चला कि इसको उठा देते हैं, बच्चे बोले नहीं सर आपने तो कुछ और ही बता दिया। <laughs> चलो ठीक है, इधर देखो हमने क्या किया, डिस्टेंस बतानी है आपको, क्या बताना है, डिस्टेंस बताना है। तो यहाँ हमने क्या टू में से माइनस वन किया, हम क्या हम करते हैं एक बार वन में से टू को माइनस कर देते हैं और प्लस लगाया, उधर हमने क्या किया माइनस टू माइनस फाइव किया, हमें काम करते हैं फाइव माइनस का टू कर देते हैं, then sorry five minus two लगाओगे तो फाइव माइनस टू लगाने के बाद आपको एक पॉइंट दिख रहा है ना, माइनस माइनस पॉजिटिव कर देगा, क्या कर देगा, माइनस माइनस पॉजिटिव कर देगा, क्या करेगा, माइनस माइनस पॉजिटिव कर देगा, कुछ इस तरीके से। ये वन का स्क्वायर हो गया, ये क्या हो गया बेटा सेवन का स्क्वायर हो गया, that is root fifty, value same आई। अब कई बार होता है कि बच्चे यहाँ सीख कर जाते हैं दूसरी जगह पर इन चीजों को एप्लीकेबल करते हैं, तो ऐसा भी मत करिएगा कि यहाँ की चीजों को दूसरी जगह पर एप्लीकेबल कर दो। डिस्टेंस फॉर्मूला सभी को समझ में आया? डिस्टेंस फॉर्मूला सभी को समझ में आया, यस और नो? ठीक है, अब हम लोग मूव करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पर, जो है हमारा फाइंड डिस्टेंस। ये वाला क्वेश्चन मैंने आप लोगों के लिए करा दिया, I hope. अब देखिए कॉन्सेप्ट ऑफ स्लोप, अब कॉन्सेप्ट ऑफ स्लोप की बात करते हैं। मैं आपसे पूछता हूँ स्लोप, अब देखो नेक्स्ट पॉइंट है, हमने क्या पहले डिस्टेंस फॉर्मूला देखा, टू पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस हमने लोगों ने देखी। अब हम क्या करते हैं, हम एक स्लोप बनाते हैं, हमने एक स्लोप ये वाला। अब देखो इस पॉइंट पर मैं क्या करता हूं, एक ए बी है ये, ये मैंने ले लिया कोई पी क्यू, पी क्यू, और ये कोई ओ पॉइंट है, क्या है ये, कोई ओ पॉइंट है। अब मैं क्या करता हूं, मैं आपसे पूछता हूं बेटा स्लोप बताइए, तो आप कहोगे सर इसमें एक ओ ए स्लोप है और एक इसमें पी ओ स्लोप है, लेकिन मैंने आपसे पूछा कि बेटा इसमें कौन सा स्लोप ज्यादा है, कौन सा स्लोप ज्यादा है। स्लोप का मतलब ढलान है ना, कि जैसे सपोज करिए कम ढलान है तो आप जब इस पर बाइक को लेकर आओगे तो मान लीजिए किसी, अ, हाइट से आपने फ्लाईओवर से बाइक साइकिल से जा रहे हो और मूव नीचे आपने फ्लाईओवर से साइकिल को छोड़ दिया, बस ऐसे ही उसको चलाना बंद कर दिया, पेडल मारना बंद कर दिया। अब जिस पर ढलान ज्यादा होगा उस पर आप लोग नीचे आते आते आपकी स्पीड क्या है, आपकी जो वेलोसिटी है वो बढ़ जाएगी। जितना ज्यादा ढलान होगा उतनी ही आपकी वेलोसिटी बढ़ जाएगी, है ना, उतनी स्पीड आपकी ज्यादा बढ़ जाएगी नीचे आते आते। तो मैं यहां पर उसी पॉइंट को कनेक्ट करता हूं, मैं आपसे पूछता हूं कि भैया एक बात बताओ कि इसमें स्लोप बताओ, स्लोप किसमें कम है किसमें ज्यादा, तो आपको बताओ भाई, बताओ, सारे बच्चे जवाब दो, कौन सा स्लोप ज्यादा है इसमें, ओपी है या फिर ओ ए, कौन सा स्लोप ज्यादा? जल्दी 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 भाई जवाब दो।
भाई यार देखो यार, आप लोगों को session पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक जरूर करिएगा, लाइक एंड शेयर करना ना भूलिए, है ना। सारे बच्चे एक बार लाइक कर दो, ठीक है, चलो वेरी गुड। अब देखो आपने कहा कि सर ओपी जो है वो मेरा स्लोप ज्यादा है, क्या है OP slope, slope OP, slope OP किससे, ओ ए से ज्यादा है। आपने क्या देखा, आपने क्या पॉइंट को कंसीडर किया? अब देखो इस स्लोप के पॉइंट्स को ही हम आगे कंसीडर करते हैं, लेकिन इन सारे पॉइंट्स को पढ़ने से पहले हम एक काम करते हैं। यहाँ हमें कोई परपेंडिकुलर राइट ट्रायंगल दिखाई दे रहा है, क्या दिखाई दे रहा है, राइट ट्रायंगल दिखाई दे रहा है। तो राइट ट्रायंगल जब देखते हैं तो फिर उसमें आपको पता है एक बेस होता है, एक परपेंडिकुलर होता है और एक हाइपोटेनस होता है। ये तीन चीजें होती हैं, लेकिन इनसे पहले हम लोग कुछ चीजों को और समझते हैं। स्लोप कैसे निकालेंगे, कौन सा स्लोप कम है, कौन सा स्लोप जो है वो ज्यादा है। स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन तक मैं आज आप लोगों को पहुंचाऊँगा। तो देखो भाई, ये सारी चीजों को पढ़ने से पहले हम एक काम करते हैं, हम एक और पॉइंट को समझने की कोशिश करते हैं। तो देखो वो पॉइंट समझते हैं। अब देखो बचपन में आप लोगों ने कुछ ऑपरेशंस पढ़े होंगे, एक तो plus, minus, multiply, divide. Am I right और रॉन्ग? सारे बच्चों ने पढ़े होंगे ये मैथमेटिकली ऑपरेशन, सारे बच्चों ने पढ़े होंगे। अब देखो आप क्या करते थे, मैंने यहां पर क्या किया, टू प्लस थ्री किया, तो आपके दिमाग में क्या आता है, सर ये ऑपरेशन प्लस का है, इसका मीनिंग एडिशन है। टू को ऐड कर दीजिए थ्री के साथ, क्या कर दीजिए, टू को ऐड कर दीजिए थ्री के साथ। मैंने सीधा सिंपल सा एक काम किया, मैंने यहां पर फाइव ये वाला ऑपरेशन लगाया और यहां पर मैंने थ्री कर दिया। तो आप कहते सर यहां पर एक मल्टीप्लाई का ऑपरेशन रखा है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए, वैल्यू लिख दीजिए, तो आप कहोगे सर ये फिफ्टीन हो गया। क्या फिफ्टीन हो गया। ये ऑपरेशन उसी तरीके से तुम लोगों को सिखाए गए थे जैसे बचपन में आप लोगों ने क्या सीखी होंगी, ए बी सी डी। तो बोला सर हम कैसे सीखे थे, पहले कुछ ए बनाया गया और हमें उसको फिर ये बताया गया बेटा ये ए है, कुछ इस तरीके से बनता है, क्या दिस इज द ए और कुछ इस तरीके से बनता है। हमने बी बोला कि सर ये बी है, तो इसी तरीके से ये ऑपरेशन सिखाए गए।
फिर जब आप लोग हायर क्लासेस में पहुंचे तो आपको एक सर्कल का एरिया बताया गया बेटा, क्या एरिया ऑफ द सर्कल होता है पाई आर स्क्वायर. क्या होता है? Pi r square. तो ये क्या है, ये चीजें आपके सामने आई एक फंक्शन के रूप में। क्या? फंक्शन के रूप में। और फंक्शन के रूप में किस तरीके से कि मान लीजिए मैं आर की वैल्यू वन ले लूं, टू लेता हूं, थ्री लेता हूं, मैंने एरिया में निकालना है, मैंने आर की वैल्यू वन ले ली, तो ये क्या है, जो एरिया होगा वो मेरा पाई के बराबर होगा। किसके बराबर होगा? पाई के बराबर होगा। और मैं क्या लगा दूंगा उसमें, यूनिट का स्क्वायर लगा दूंगा। क्या लगा दूंगा? यूनिट स्क्वायर लगा दूंगा। तो ये आपने देखा कि ये फंक्शन थे, ये ऑपरेशन थे, तो ये क्या थे? फंक्शन थे। फंक्शन का मीनिंग क्या होता है वो मैं आगे समझाने वाला हूं कि जैसे आप लोग देखते हो कि यहां पर मैं आर की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज डालता हूं, मेरा एरिया डिफरेंट डिफरेंट निकल कर आता है। जैसे मैं रेक्टेंगल के एरिया की बात करूं तो वहां पर आप लोग क्या करते हो, एल मल्टीप्लाइड बी। तो एरिया जो है वो मेरा किस पर, लेंथ पर भी डिपेंड करता है और विड्थ पर भी डिपेंड करता है। इन यानी कि एल की कोई वैल्यू मैं डालूंगा तब भी एरिया चेंज होगा, वी की वैल्यू डालूंगा तब भी मेरा चेंज होगा। लेकिन बेटा एक बात बताओ, यहां इस ऑपरेशन में आपने तो जस्ट सिंपल देखा टू प्लस थ्री तो फाइव ही होना है। क्या होना है? फाइव ही होना है। या फाइव मल्टीप्लाई बाई थ्री लगाया तो फिफ्टीन ही होना है, कोई चेंज नहीं आया। ये क्या है, एक तरीके से फंक्शन है। आपने फंक्शन क्या है, एरिया सर्कल का पाई आर स्क्वायर, आर की वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट डालो, एरिया डिफरेंट डिफरेंट निकल के आएगा। क्या? एरिया डिफरेंट डिफरेंट निकल के आएगा। पॉइंट समझ में आया भाई आपको? ये वाला पॉइंट समझ में आया? तो area is the function of radius. तो यहां पर क्या कह सकते हो, एरिया, एरिया फंक्शन। अब देखो फंक्शन आपको समझाने वाला हूं, फंक्शन क्या, फंक्शन ऑफ रेडियस। क्या? रेडियस, कि रेडियस की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू पर एरिया हमारा क्या होता चला जाता है, चेंज होता चला जाता है। अब देखो, अब एरिया के लिए मैं क्या करता हूं, यहां मैं इस पॉइंट को इसको उठाते हैं, फिर हम लोग लिखते हैं। देखो हमने क्या देखा कि जब एरिया मेरा फंक्शन है किसके लिए, ऑफ रेडियस, रेडियस की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू के लिए मेरा जो एरिया है वो चेंज हो जाता है। तो अब मैं एरिया को जब मैं फंक्शन लिखता हूं तो यहां पर कुछ इस तरीके से लिख देता हूं, एफ फॉर द फंक्शन, और उसके ब्रैकेट में मैंने लगा दिया आर, कि एरिया जो है फंक्शन ऑफ आर है, यानी कि आर की डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू को वैल्यूज पर मेरा एरिया चेंज हो जाता है। क्या मेरा एरिया चेंज हो जाता है। देखो अब मैं फिर दोबारा से उसी पॉइंट पर आऊंगा जो स्लोप वाला है, लेकिन ये क्यों बता रहा हूं उसका पर्पज है, ध्यान से देख लीजिएगा। अगर ये पॉइंट समझ में आ जाएगा तो आपको आगे आने वाली चीजें सारी समझ में आने लगेंगी। ठीक है, तो ये बोलो सर एफ क्यों लिखा? बेटा ये नोटेशन है। क्या है? नोटेशन है। जस्ट आपने बचपन में नहीं पूछी ना सर ए को ए क्यों ऐसे क्यों बनाते हैं, इसको ए को ऐसे क्यों नहीं बना देते, सर बी को जो हम लोग बनाते हैं उसको बी को ऐसे क्यों नहीं कर देते, है ना, कुछ भी क्यों नहीं लिखते। तो ऐसे ही ये फंक्शन का नोटेशन है। तो फंक्शन की जगह पर आप लोग एफ की जगह पर जी ले सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो। नोटेशन है भाई वो नोटेशन कि इस आर की वैल्यू के लिए एरिया चेंज होगा। Area is the function of R. I hope ये पॉइंट सबको क्लियर होगा, ठीक है। चलिए अब इसके बाद में कुछ ऑपरेशंस और आए, है ना, कुछ फंक्शंस और, जैसे कि कुछ फंक्शन आते हैं ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन। क्या आते हैं? Trigonometrical function. तो देखो फंक्शन क्या होता है वो तो मैंने अभी आपको जैसे समझाता हूं, फंक्शंस पे समझ लेते हैं अभी हम, थोड़ा सा पॉइंट हम फंक्शंस पे रख लेते हैं कि what is the function, what is the function. तो फंक्शन क्या है कि हमारे पास टू वेरिएबल्स होते हैं। क्या होते हैं? टू वेरिएबल्स होते हैं। जैसे सपोज करिए मेरे पास y equals to x square plus one ऐसे लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है? Y square, sorry, y equals to x square plus one. अब इसमें आप क्या करोगे, मैं यहां पर बेटा x की जगह पर वन रख दूं तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी सर, वन का square plus one equals to two आएगा। यदि मैं y की अब x की जगह पर मैं क्या कर दूं बेटा, यहां पर टू प्लेस कर दूं तो इट इज द टू का स्क्वायर प्लस का वन, y इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, four plus one equals to five आ जाएगा। यानी मैंने यहां पर x की वैल्यू में केवल एक का चेंज किया, लेकिन यहां पर तो बड़ा चेंज दिख रहा है। यानी कि टू वेरिएबल्स होते हैं, जब दो वेरिएबल होते हैं तो उनके बीच में रिलेशन होता है। क्या होता है? रिलेशन होता है। यानी एक को चेंज करें दूसरा अपने आप चेंज हो जाएगा। क्या है? एक को चेंज करें दूसरा अपने आप चेंज हो जाएगा। आई होप आप लोग फंक्शन को समझ पाए। Function is the rule of relationship. क्या है? रिलेशनशिप बताता है। किसमें? टू वेरिएबल्स में रिलेशन बताता है। In which one is assumed to be depend and other their independent variable. यानी कि x की वैल्यू कुछ भी डालूंगा y की वैल्यू चेंज हो जाएगी, y की वैल्यू उसके अकॉर्डिंगली चेंज होकर आएगी। आप लोग जो है अपने मैथमेटिक्स में क्या पढ़ते हो, लीनियर इक्वेशन पढ़ते होंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ते होंगे, हाँ या ना? थोड़ा सा इसको रेज करते हैं और फिर समझ, समझते हैं उस पॉइंट को। अब देखो भाई, थोड़ा सा समझिएगा, सारे पॉइंट्स को समराइज करिएगा। अब आधे से बच्चों को मुझे पता है कुछ का तो समझ में नहीं आ रहा सर, समझ में नहीं आ रहा क्या चल रहा है, है ना भैया। ये basic mathematics है, थोड़ी सी आप लोगों को मेहनत करनी पड़ेगी। जब आप लोगों को आपका फ्लो बन जाएगा तब आपको सारी चीजें समझ में आएंगी। जैसे आप लोग प-, पढ़ते हो मैथमेटिक्स में लीनियर इक्वेशन, मान लीजिए मैंने यहां पर लिखा, तो इसको आप लोग क्या बोलते हो सर? इसको हम लोग बोलते हैं लीनियर इक्वेशन, ऐसे ही बोलते हो ना, इसको लीनियर इक्वेशन बोलते हो। जब लीनियर इक्वेशन का ग्राफ हम लोग ड्रॉ करते हैं तो स्ट्रेट लाइन निकल कर आता है। क्या निकल के आता है? एक स्ट्रेट लाइन निकल कर आता है, जिस पर आगे हमारा टॉपिक चलेगा। यदि y इक्वल्स टू आपने कहा x square plus x plus three, क्या कुछ इस तरीके से हमने कंसीडर किया, क्या किया, x square plus x plus nine, जो भी आप लोग लिखना चाहो। सर इसको हम लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोलते हैं। अब एक बात बताइए, अब यहाँ मैं x की वैल्यू चेंज करूँ, y की वैल्यू चेंज होगी, यहाँ भी x की वैल्यू चेंज करूँ, y की वैल्यू चेंज होगी। यानी कि इस तरीके से जब मैं देखूँगा तो वेरिएबल ये क्या है, यही है हमारे फंक्शन कि x की वैल्यू पर y की वैल्यू डिपेंड कर रही है। किस पर? X की वैल्यू पर y की वैल्यू डिपेंड कर रही है। Is it clear? तो ये सारे फंक्शन है। तो ये हम लोग फंक्शंस मैथमेटिक्स में देखते हैं। किसमें? मैथमेटिक्स में देखते हैं। तो x क्या है यहाँ पर हम लोग एक कोशिश करें इसको और थोड़ा समझने की। तो यहाँ आप लोग देखोगे सर जो x है ना, वो x मेरा क्या है? इनपुट है। क्या है? इनपुट है। मैं कुछ भी इनपुट करता हूँ। Y क्या है? मेरा आउटपुट है। मैं x की वैल्यू निकल, x की वैल्यू कुछ डालता हूँ, y की वैल्यू मेरी निकल कर आती है। क्या आती है? Y की वैल्यू मेरा निकल कर आता है कुछ ना कुछ। जैसे कि समझिए मैं इसमें, इसमें मैं लेकर चलता हूँ y इक्वल्स टू, मैंने x इक्वल्स टू वन पुट किया तो three मल्टीप्लाइड बाई वन प्लस का टू, इसकी वैल्यू क्या निकल कर आई दिस. मैं x को, x की जगह पर मैं टू ले लेता हूं तो मेरा y क्या निकल कर आता है, three multiplied by two plus one, it is seven. तो सेवन क्या है? मेरा आउटपुट है। मैंने इनपुट क्या डाला? X की वैल्यू टू डाली, x की वैल्यू वन डाली, मेरा y क्या निकल कर आया? फाइव निकल कर आया। ये क्या है? मेरा आउटपुट। आउटपुट कौन सा? जो y की वैल्यू निकल कर आई है। ध्यान रखिए फंक्शन क्या होता है, फंक्शन इज व्हाट. अब आपको समझ में आया होगा कि हमने वो function y equals to f of x क्यों लिखा, y equals to f of x क्यों लिखा, समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, समझ में आया या नहीं आया? क्लियर हुआ पॉइंट? सर अब आप फाउंडेशन पे नहीं हो, बट फाउंडेशन भाई फाउंडेशन पे क्यों नहीं, फाउंडेशन पे भी तो चल रही है मेरी क्लासेस, एवरीडे क्लासेस चल रही है भाई फाउंडेशन पे। आ, कौन पूछ रहे हैं? संजय भाई मेरी क्लास चल तो रही, फाउंडेशन पे भी चल रही है यार, ठीक है, लेकिन अभी मैं कोटा से लाइव हूँ।
मेरी क्लासेस कोटा से लाइव हो रही हैं। एट होगा बेटा, थ्री, अच्छा यहां हमने वन वन लिख लिया ना, तो कोई दिक्कत नहीं, इसको टू कर दो और इसको यहां पर एट कर दो। हाँ चलो वेरी गुड, समझ में आ रहा है सारे बच्चों को समझ में आ रहा है? अब जितने बच्चे समझ रहे हैं ना, अरे भाई यार तुम पढ़ रहे हो यार, कम से कम लाइक तो करो, लाइक करो, लाइक करो, जल्दी करो यार, लाइक तो बनता है ना, लाइक तो करो भाई, सारे बच्चे लाइक करो एक बार। चलो अब देखो हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पर मूव करते हैं। अब हम लोग देखो फंक्शंस में जाते हैं सारे, अब देखो फंक्शंस में हम लोग चलते हैं। किसी को इसमें कोई पॉइंट तो ऐसा नहीं जो नोट नहीं किया हो। चलिए इसके बाद हम लोग मूव करते हैं, हम एक मिनट रुकिएगा। अब देखो हम लोग क्या जाते हैं, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस पे जाते हैं। किस पे? ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पे। ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस पर मूव करने से पहले हम एक राइट ट्रायंगल बनाते हैं कुछ इस तरीके से। अब मानकर चलिए ये 90 है यहां पर परपेंडिकुलर। अब इसमें आपने इस वाले एंगल को मानकर चलिए थीटा ले लिया, क्या लिया? थीटा ले लिया। आपने इसको क्या ले लिया? थीटा ले लिया। अब थीटा लेने के बाद ये मेरा क्या, देखो ये इसके सामने वाला क्या हो गया, इसके सामने वाले को आप बोलोगे सर परपेंडिकुलर, इसको क्या बोलोगे सर हाइपोटेनस, इसको हम बोलेंगे base. Am I right और रॉन्ग? एम आई राइट और रॉन्ग? इतना पॉइंट समझ में आया। अब देखो सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस होते हैं जिसमें हम बात करते हैं साइन थीटा। क्या? Sine theta. तो साइन थीटा क्या होता है वो समझने की जरूरत पड़ेगी आप लोगों को। देखो इस पर आप लोगों की नेक्स्ट क्लास होने वाली है थोड़ी डिटेल में, लेकिन ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते क्या है वो मैं आपको समझाऊंगा, और इसी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस में से एक स्लोप वाला कॉन्सेप्ट मेरे को पिक करना है, इसलिए मैं इसको लेकर चल रहा हूं। तो साइन थीटा क्या है, पर अब देखो साइन थीटा किसमें रिलेशन बताता है, perpendicular hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse, इन दोनों का रेशियो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। वहीं हम बात करें कॉस थीटा सेकंड होता है, सेकंड ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, ये किसमें बताएगा आपको, बताता sir base upon base upon hypotenuse. वहीं तीसरा ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होता है टेन थीटा, क्या? टेन थीटा, ये किसमें बताएगा सर, ये परपेंडिकुलर अपॉन बेस में बताता है। किसमें बताता है? परपेंडिकुलर अपॉन बेस में बताता है। देखो मैं ये क्यों पढ़ा रहा हूं उसको आपको भी समझ में आ जाएगा एक मिनट में, है ना। ये हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं, इसका मीनिंग क्या है, तो I hope आप लोगों को समझ में आएगा। वन टू and this is the three. तो ये तीन तो है ही, लेकिन इसके बाद में क्या होता है, हमारे पास कुछ और भी है। कौन से, इसका आप लोग देखोगे फोर्थ होता है कॉट, कॉट थीटा। तो कॉट थीटा क्या होता है, इसका रेसिप्रोकल कर दीजिए, मतलब इसका उल्टा कर दीजिए, उल्टा, ठीक है। तो ये बेस अपॉन परपेंडिकुलर है ना। वहीं हम लोग सेक की बात करें तो सेक क्या होता है, इसका रिवर्स कर दीजिए, sec theta equals to H upon B. वहीं हम लोग साइन की बात करें तो दिस इज द, यहां पर रेसिप्रोकल इसका कोसेक थीटा होता है, इसका उल्टा कर दीजिए एच अपॉन पी। तो ये इसके अपोजिट रेसिप्रोकल इनका करते हो। लेकिन भाई अभी हम लोगों ने पीछे एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था जो ट्रिग्नोमेट्रिक पॉइंट्स याद होगा, हमने इसको ए लिया था, ए पॉइंट था, ये हमारा बी पॉइंट था, ये हमारे पास सी पॉइंट था। हमने पाइथागोरस लगाई थी, हमने क्या लगाई थी, पाइथागोरस लगाई थी। अब पाइथागोरस में भी आपको याद होगा कि ये डिस्टेंस हमने निकाला था और एक ये डिस्टेंस निकाला था, ये पॉइंट दोनों निकाले थे ना, है ना, यही तो निकाले थे। अब इसमें से एक में हमने देखा डिस्टेंस फॉर्मूला लगाया तो निकलकर डिस्टेंस किसकी आई थी, ए बी की निकल कर आई थी, किसकी, ए बी की निकल कर आई थी। तो इसी तरीके से यहां पर क्या है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। भाई देखो इन दोनों का यूज किया हमने, किसका, परपेंडिकुलर और बेस का, किसका, परपेंडिकुलर और बेस का यूज किया। वैल्यू किसकी निकल कर आई थी डिस्टेंस फॉर्मूला में, ए बी की निकल कर आई थी। यस और no, hypotenuse equals to perpendicular square plus base का स्क्वायर होता है। क्लियर है? इतना समझ में आया कि नहीं आया भाई, जल्दी बता दो। अगर समझ में आ गया तो बता दो, नहीं तो फिर आगे मूव करते ही नहीं करेंगे तो फिर समझाएंगे, ठीक है। चलो, इतना क्या समझ में नहीं आया, क्या समझ में नहीं आया वो बता दो। देखो भाई ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस होते हैं, जैसे जो हमने देखा ट्रिग्नोमेट्रिक, एक तो sine cos tan, sine cos tan. अब थीटा जो मैंने लिखा है ना, angle theta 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 mention कर दिया। अब थीटा के सामने जो होता है उसको परपेंडिकुलर कहते हैं, और इसके सामने हाइपोटेनस, और जिस पर ये थीटा बना होता है उसको बेस कहते हैं। परपेंडिकुलर बेस और हाइपोटेनस, और थीटा क्या है, इसको हम लोग नोटिस एंगल वाला जो पॉइंट लेकर चल रहे हैं। अब देखो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, देखो इसमें क्या है, आप लोग कुछ इस तरीके से भी याद रख सकते हो, perpendicular base perpendicular hypotenuse hypotenuse base, है ना। अब देखो इसमें बहुत सारे लोग ना अपना अपना शॉर्टकट बना लेते हैं, अपना गाना बना लेते हैं, perpendicular base perpendicular hypotenuse hypotenuse upon base.
इन दोनों का जो रेशियो है उसको हमने साइन बोला, इन दोनों का हमने जो रेशियो उसको कॉस बोला, इसको हमने क्या बोल दिया, परपेंडिकुलर अपॉन को टेन थीटा बोल दिया। क्या बोल दिया, टेन थीटा बोला। लेकिन टेन थीटा बोलने के बाद मैंने काम कर दिया भाई, जो आपको पता भी नहीं चला, मैंने इसको बॉक्स में बंद कर दिया है। अब इसको बॉक्स में बंद करने का भी एक अपना पर्टिकुलर रीजन है। क्या है, इसको बॉक्स में बंद करने का एक पर्टिकुलर रीजन है। ठीक, चलिए अब देखो हम क्या है, अब बोले सर हम ये क्यों पढ़ रहे हैं ट्रिग्नोमेट्रिक। देखो एक काम करते हैं, समझिए, मैं मेरे पास में परपेंडिकुलर है और मेरे पास में हाइपोटेनस है, मेरे पास परपेंडिकुलर है और हाइपोटेनस है, और मैं आपसे बोलूं बेटा एंगल बता दो, बेटा थीटा बता दो, क्या थीटा बता दो, तो आप कहोगे सर मेरे पास में ना परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस अगर मेरे को पता है तो ये इक्वल होता है साइन थीटा के। किसके इक्वल होता है, साइन थीटा के इक्वल होता है, तो मेरे को थीटा पता चल जाएगा। यानी कि परपेंडिकुलर हाइपोटेनस कर दूं तो मेरे पास में साइन थीटा लगा दूंगा तो मेरे पास में थीटा की वैल्यू आ जाएगी। अब कैसे आएगी वो मैं आगे क्लासेस में बताने वाला हूं, ठीक है। अब मैं आपसे कहता हूं कि बेटा आपके पास में ना बेस है और उसके साथ परपेंडिकुलर है, बेस है और परपेंडिकुलर है, तो आप कहोगे सर परपेंडिकुलर और बेस, इसमें हम टेन थीटा लगा दें, क्या लगा दें हम, tan theta equals to perpendicular upon base कर दें कुछ इस तरीके से, तो थीटा की वैल्यू मैं निकाल सकता हूं। क्या थीटा की वैल्यू मैं निकाल सकता हूं? यस और नो, समझ में आया पॉइंट? तो इसीलिए वी आर डूइंग it. तो then इससे हमें क्या कंक्लूजन निकलता है वो थोड़ा सा समझना बेटा। अब जो हमें, अब देखो हमें तो निकालना है कंक्लूजन, तो अब हमने फंक्शन, हमने बोला कि ये फंक्शन है, तो फंक्शन क्या कहता है कि इनपुट डालो आउटपुट निकल कर आए। क्या निकल कर आए? आउटपुट निकल कर आए। तो आप बोलोगे सर परपेंडिकुलर हाइपोटेनस और बेस, इन दोनों में से किन्हीं दोनों, किन्हीं कोई भी टू वैल्यूज डाल दिए, या तो परपेंडिकुलर हाइपोटेनस डाल दो, हाइपोटेनस बेस डाल दो, बेस परपेंडिकुलर डाल दो, कुछ भी डाल दो, हमारे पास में आउटपुट निकल कर आ जाएगा, थीटा, थीटा की वैल्यू निकल कर आ जाएगी। तो ये हमारे काम की बात थी। क्या ये हमारे काम की बात थी कि हाइपोटे इनपुट हम लोग क्या डालेंगे, परपेंडिकुलर बेस हाइपोटेनस डालेंगे और उससे हमारा थीटा निकल के आ जाएगा। ठीक है, अब चलो, अब तो समझ में आया होगा यार, अब तो समझ में आया होगा, नहीं आया समझ में किसी को तो पूछ लो यार। ठीक है, अब देखो फिर हम मूव करते हैं, फिर से हम वही स्लोप पे वापस आते हैं, क्योंकि हम पढ़ चुके हैं ना, हम पढ़ चुके हैं, अभी जो पढ़े, जो पढ़ा है उसी को हम लोग यहाँ पर अप्लाई कर देंगे। अब देखो मैं क्या करता हूँ, एक लाइन ड्रॉ करता हूँ, ऐसे बेस बना लेता हूँ। मैंने क्या किया, एक ये वाला हाइट बनाया और उसी के ऊपर मैंने एक और हाइट <clears throat> एक सुंदर सी लाइन बनाएंगे, सुंदर एकदम बढ़िया। तो मैंने यहां पर एक बेस बनाया, इस पर मैंने क्या किया, मैंने एक ये <clears throat> ये मानकर चला this is the A, this is the B. मैंने ए लिया, ये बी लिया। अब इस पॉइंट को मैंने बोला ओ। अब मैं आपसे कहता हूं कि सर इसके लिए हम एक काम करते हैं, ये एक स्लोप है, ओ ए एक स्लोप है, क्या है, ओ एक, ओ ए एक स्लोप है। चलो ठीक है, बहुत अच्छी बात है सर, ये तो हम कब से कह रहे हैं, स्लोप है ये वाला। अब मैं एक और लाइन इस जगह पर ड्रॉ करता हूं, मैं इसी बेस पर एक दूसरी लाइन कर रहा हूं, मतलब इतनी तो है ही, इसके ऊपर एक और ऐसे खींच देता हूं, क्या और ऊपर बढ़ा दिया मैंने, ए पॉइंट की जगह पर एक और पॉइंट, मतलब ऊपर ले लिया हल्का सा उसको, क्या ले लिया, ऊपर ले लिया मैंने हल्का सा उसको, एक सेकेंड यार, अब मैंने उसको ऊपर ले लिया। अब ये मानकर चलिए कि मैंने ये पी पॉइंट लिया, क्या लिया मैंने, पी पॉइंट लिया। अब इसको मैंने क्या कर दिया, कुछ इस तरीके से मिला। अब मैं आपसे पूछता हूं कि बेटा ओ ए स्लोप ज्यादा है या ओपी स्लोप ज्यादा है, ओ ए स्लोप ज्यादा है या ओपी स्लोप ज्यादा है? तो आप कहोगे sir I think so OP ज्यादा है, बट क्यों, इसको प्रूफ करिए, क्या इसको प्रूफ करिए। तो बेटा यहां पर एक पॉइंट ध्यान से सुनिएगा, यहां पर पॉइंट, जब भी हमारा बेस सेम होता है, क्या होता है, <clears throat> क्या, जब भी हमारा क्या होता है, बेस सेम होता है, तो उसमें जिसका परपेंडिकुलर ज्यादा, जिसका परपेंडिकुलर ज्यादा उसका स्लोप ज्यादा होता है। तो ध्यान से सुनिए, बेस सेम होता है, बेस जिसका सेम है तो जिसका परपेंडिकुलर, अब देखो ये कॉन्सेप्ट कब लगेगा, ध्यान से सुन लो, बेस सेम होगा तभी लगेगा ये कॉन्सेप्ट, बेस सेम नहीं होगा तो नहीं लगेगा। क्यों? देखो अब हमने क्या कहा, अभी हमने कहा कि स्लोप जो है उसका ही ज्यादा होगा जिसका, जिसका परपेंडिकुलर बड़ा, बेस सेम तो जिसका परपेंडिकुलर बड़ा उसका स्लोप ज्यादा। तो हम कहते हैं कि स्लोप जो है वो ओपी बड़ा है, किससे, स्लोप ओ ए से, किससे, ओ ए से बड़ा है, क्या है, ओ ए से बड़ा। Is it clear, is it clear, yes और नो, हाँ या ना, जल्दी बताओ भाई। अब मैं मानकर चलिए मैं क्या करता हूं, यहां पर एंगल कंसीडर कर लेता हूं। मैंने इसको एंगल बोला, इसको एंगल मैंने बोला इस एंगल को मैंने बोल दिया अल्फा और इस वाले एंगल को मैंने बोल दिया बीटा। एक को एंगल अल्फा, एक को मैंने बोला बीटा। क्या बोला? एक को एंगल अल्फा बोला और एक को मैंने बीटा बोल दिया, यानी कि ओ ए जो है वो अल्फा बना रहा है, ओ पी जो है वो बीटा बना रहा है। अब एक पॉइंट ध्यान से सुनिए बेटा, जब मेरे पास बेस सेम है और हाई परपेंडिकुलर मेरे पास है, तो बेटा बेस और परपेंडिकुलर का ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो कौन सा है? ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो कौन सा है? अभी अभी सिखाया मैंने, अभी अभी सिखाया, कौन सा है ट्रिग्नोमेट्रिकल? सर आप कहते अभी पीछे देख लें, हाँ देख लो भाई क्या दिक्कत है। टेन थीटा को इसीलिए तो मार्क किया था, इसीलिए मार्क किया था कि टेन थीटा परपेंडिकुलर और बेस का है, क्या है? परपेंडिकुलर और बेस का। इससे हम लोग स्लोप निकाल सकते हैं। स्लोप कौन सा बड़ा? सर जी स्लोप को हम क्या लिख सकते हैं? टेन ओपी, ओपी की बात कर लें तो टेन बीटा किससे बड़ा है? टेन, टेन, टेन अल्फा से बड़ा है, ठीक है। अब टेन बीटा को कैसे लिखोगे बेटा? टेन बीटा को हम लोग निकल, टेन बीटा को कैसे लिखोगे सर? Perpendicular upon base. अब देखो A B, sorry A O B, A O B, A O B में परपेंडिकुलर क्या है बेटा? ए बी, टेन बीटा में, ठीक है। एंड वहीं हम बात करें बेस क्या है सर? बेस जो है वो ओ बी है, क्या है? It is O B, और ये हमारा ग्रेटर का साइन लग ही रहा है। टेन अल्फा की जगह पर मैं क्या लिख सकता हूं? टेन ओ, ओ सॉरी ये वाला P B, P B, P B, P B, P B upon O B. अब बेटा ओ ए, ओ बी से ओ बी कैंसिल होता हुआ दिखाई दे रहा है ना सभी को, यस और नो जल्दी बता दो। ओ बी से ओ बी कैंसिल हो गया ना, तो इससे क्या प्रूफ होता है सर? जिस कुछ गलत लिख लिए, हाँ भैया लिख लिए गलत, कोई बात नहीं, इनको हटा दो। हमने बीटा वाला कॉन्सेप्ट हमने उल्टा लिख लिया। हमने देखो बीटा को क्या लिख सकते हैं? पी बी, क्या लिख सकते हैं? पी बी, और इसको क्या अल्फा वाले को क्या लिखेंगे? ए बी। क्या ये एक दूसरे से कैंसिल हो रहे हैं? हाँ सर कैंसिल हो रहे हैं, लगाओ ना फिर पी बी ग्रेटर ए बी। तो याद रखिए ये बात हमारी प्रूफ हो गई ना। जब हमारा बेस सेम होता है और बेस सेम होने के बाद में हमसे पूछा जाए कि दो अलग-अलग स्लोप दे रखे हैं और बताइए कौन सा स्लोप ज्यादा कौन सा स्लोप कम, तो आप आराम से कह सकते हो, आराम से कह सकते हो सर जिसका, जिसका परपेंडिकुलर बड़ा होगा, जिसका परपेंडिकुलर बड़ा होगा उसका स्लोप ज्यादा होगा। समझ में आया नहीं आया? क्लियर हुआ सभी को? जल्दी बता दो यार, जल्दी बताओ। इसलिए हमारे पॉइंट याद रखिएगा, इस जगह पर हम लोग क्या कंसीडर करते हैं? स्लोप। स्लोप क्यों? स्लोप को हम लोग टेन थीटा कंसीडर करेंगे। क्यों? क्योंकि परपेंडिकुलर अपॉन बेस, इसलिए। I hope आप लोगों को ये पॉइंट समझ में आया होगा। अब किसी को समझ में नहीं आया तो भाई पूछ लो जल्दी से, जल्दी से पूछ लो, फिर आगे मूव करेंगे, फास्टली मूव करेंगे। अब देखो स्लोप, हम ये पॉइंट समझ चुके हैं, हम लोग नेक्स्ट पॉइंट पर पहुंचते हैं, slope with the help of coordinate. अब देखो सेम वही काम करते हैं, कोऑर्डिनेट बनाते हैं। हमने एक कार्टेशियन कोऑर्डिनेट प्लेन लिया जिसमें हम लोग x ले लिए, ये कॉमा y लिया, x कॉमा y लिया। अब हम क्या करते हैं, एक पॉइंट हमने <clears throat> एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। क्या करते हैं, एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं इस तरीके से। अब हमसे आपसे पूछते हैं बेटा इसका स्लोप बताओ, क्या इसका स्लोप बताओ। तो सर आप बोलोगे सर इस लाइन का स्लोप जो है वो ये थीटा है। क्या है, ये थीटा है। तो इस थीटा के लिए मेरे पास में पॉइंट मान लीजिए मैंने मार्क किया, इस पॉइंट के मार्क कोऑर्डिनेट जो है वो x कॉमा वाई वन है, और इसमें एक दूसरा पॉइंट लिया मैंने, this is the x two comma y two है। क्या है, x two comma y two है। क्या है, x two comma y two है। ये कोई भी पॉइंट मैंने कंसीडर कर लिया। तो अभी अभी मैंने आपको समझाया था ये वाला पॉइंट, बेटा मैंने इसको, मैं लाइन को ऐसे ड्रॉ कर लूं और इस लाइन को मैं कुछ इस तरीके से आपके लिए मिला दूं, बना सकता हूं ना, हाँ या ना, यस और नो, बना सकता हूं ना, इज इट क्लियर? भाई जितने बच्चे लाइक है ना, सॉरी जितने बच्चे लाइव हैं सारे लाइक कर दो यार, लाइक तो ठोक दो, लाइक ठोको जल्दी भाई। अच्छा लगता है भाई यार आप लोगों के लाइक से हम लोगों का थोड़ा मोटिवेशन मिलता है और एनर्जेटिक हो जाएंगे, ठीक है ना। अदरवाइज हम बोल रहे हैं, हम ही बोलते रहेंगे। एक सेकेंड, अब देखिए, अब एक बात समझ सकते हो कि ये जब थीटा है तो एक ट्रांसवर्स लाइन आप खींचते थे, ये भी थीटा होगी, ये क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, होगा या नहीं होगा, होगा या नहीं होगा। बेटा ये x कॉमा वाई वन है, ये y two, sorry x two comma y two है, x one comma y one और ये x two comma, x two comma y two है। तो मैं इसके आपसे पॉइंट के इस पॉइंट पर मैं पूछना चाहूं बेटा, तो आप जवाब दे सकते हो ना कि इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे, इस पॉइंट को हम लोग क्या लिख सकते हैं। तो आप बोलोगे सर क्या कि x2, x2 ये क्या है, कौन सी जगह है सर? इसको हम लोग x2 लिख सकते हैं और इसको हम क्या y पर क्या लिख सकते हैं सर? इसको हम लोग y1 लिख सकते हैं। किसी को कोई कंफ्यूजन है तो बता दो मेरे को यार, अगर कंफ्यूजन है तो मेरे को बता दो, यस और नो। अभी मैंने कहा स्लोप को हम थीटा लिखते हैं और अब आगे से समझ लो थीटा स्लोप, स्लोप को हम लोग एम भी लिख सकते हैं, थीटा भी, टेन थीटा भी लिख सकते हैं, सॉरी टेन थीटा स्लोप। अब आपको बहुत अच्छे से पता है, क्या पता है सर? हमारा जो टेन थीटा होता है वो परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है। क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है। इस थीटा के सामने वाला क्या है बेटा? परपेंडिकुलर है। ये क्या है? बेस है। तो अब बात बताइए मेरे को कि ये वाली डिस्टेंस आप बता सकते हो और ये वाली डिस्टेंस आप बता सकते हो। आप लोगों से पूछी जाए ये जो है y2 है तो ये y2 comma y2 minus का y1 होगी, क्यों? क्योंकि ये y2 है और ये क्या है बेटा? y1 है। वहीं ये क्या है आप लोगों के लिए x2 है और ये कॉमा ये वाली क्या है, this is the x1 है। अब आपसे पूछी जाए सर इसको हम क्या लिख सकते हैं बेटा? इसको आप x2 x1 sorry x2 minus x1 लिख सकते हैं। तो देन आपसे परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर क्या लिख सकते हो बेटा? परपेंडिकुलर ये वाली डिस्टेंस है, क्या है परपेंडिकुलर? ये क्या है m, परपेंडिकुलर क्या है y2 माइनस का y1 है, क्या है y2 माइनस का y1 है। वहीं आप लोगों से बेस की बात की जाए तो x2 माइनस का x1 है, क्या है x2 माइनस का x1 है। तो अब आपसे आगे से ध्यान रखिए, जब भी आप लोगों को स्लोप निकालना हो किससे, कोऑर्डिनेट से, तो आप लोग कैसे निकालोगे? एक y2 माइनस का y1 अपॉन x2 माइनस का x1। तो नोट करो भाई, फटाफट से आगे मूव करेंगे। अब मैं इसी पॉइंट पर आप लोगों से कहता हूं कि बेटा एक स्लोप फाइंड करिए, स्लोप फाइंड करो लाइन पासिंग थ्रू इन, जो एक लाइन है और वो इन कोऑर्डिनेट से मूव कर रही है, क्या कर रही है, इनसे मूव करते हुए मूव कर, मतलब इनसे जा रही है, पास लाइन जो है वो इससे पास हो रही है और उसका स्लोप बताओ। तो आप लोग क्या बोलोगे सर इसको हम लोग x1 comma y1 लिख सकते हैं, इसको सर x2 comma y2 लिख सकते हैं। अब हमारे पास में बड़ा सिंपल सा मेथड होता है, कौन सा, स्लोप निकालना है, जिसको हम लोग m लिख रहे हैं, अभी आपने बताया, और इसको हमने अभी सीखा है y2 minus y2 minus y1 x2 minus का x1। Then m equals to क्या आ गया बेटा, अब आप कहोगे सर y2 कितना है, माइनस का थ्री है और ये माइनस का फोर है, ये टू है, ये माइनस का वन है, तो it mean, it mean minus का सेवन। ओहो ओहो निकल के आ गया, क्या निकला, स्लोप माइनस का सेवन। सर जी ये कैसा स्लोप है, ये कैसा स्लोप है, आगे समझ में आएगा, आगे समझ में आएगा, चिंता काहे कर रहे हो भाई।
<clears throat> तो आप प्रैक्टिस session कब होगा भैया? यार यार अभी तो पढ़ना चालू किया है, प्रैक्टिस तो तुम लोगों को करा ही देंगे यार, पहले ऐसे ऐसे क्वेश्चन कर लो, है ना, अभी तो शुरुआत है, अभी क्या है। चलिए अब फटाफट से मूव करते हैं और हमारे पास उतना समय है कि हम आ, चलो भाई 10-5 मिनट एक्स्ट्रा आप लोगों की क्लास चलेगी। ऑलमोस्ट हम आज की क्लास को ऑलमोस्ट 7 बजे तक कोशिश करेंगे, 7 बजे तक आप लोगों का टॉपिक खत्म कराएँ। Straight line equation, straight line पर हम खत्म करेंगे आज के session को। <clears throat> अब देखो इक्वेशन आपको to draw a straight line at least 2 points required. याद रखिए जब भी आप लोगों को एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करनी हो तो 2 पॉइंट्स आपको चाहिए ही चाहिए। नहीं सर मैं तो एक से बनाऊंगा, भैया एक से बनाओगे तो स्ट्रेट लाइन ये भी जा सकती है, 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 बहुत सारी रेज जा सकती है। लेकिन लाइन क्या है, एक पॉइंट चाहिए, दूसरा पॉइंट चाहिए, इन दोनों को मिलाओगे जब लाइन बनेगी। एम आई राइट और रॉन्ग? तो मिनिमम आपको 2 पॉइंट्स की रिक्वायरमेंट होती है जब भी आप लोग कोई भी लाइन ड्रॉ करना चाहते हो। क्या कोई भी लाइन ड्रॉ करना चाहते हो तो स्ट्रेट लाइन अब हम लोगों को बनानी है, तो इसलिए हमने वो पॉइंट को समझ लिया कि बिना 2 पॉइंट्स के हम लोग स्ट्रेट लाइन ड्रॉ नहीं कर सकते। क्या बिना 2 पॉइंट्स के हम लोग स्ट्रेट लाइन ड्रॉ नहीं कर सकते? तो एक काम कर लेते हैं, पहले हम 2 पॉइंट ले लेते हैं, एक पॉइंट लिया ए, ये दूसरा पॉइंट लिया हमने बी। क्या लिया? दूसरा पॉइंट हमने लिया बी, इसके कोऑर्डिनेट हमने ले लिए x one comma y one, इसके coordinate x two comma y two ले लिए, ठीक है। और एक लाइन ड्रॉ कर दी, इनसे मिलाती हुई ऐसे लाइन ड्रॉ कर दी। इसको आप लोग नीचे की साइड ऐसे भी ला सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये हमने एक्स एक्सिस लिया है, ये हमने वाई एक्सिस लिया है, अब ए बी लिया है। अब आप क्या करोगे सर, इससे हम लोगों को एक आ, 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 मान लीजिए हमने क्या करना है, आ, लाइन की इक्वेशंस ड्रॉ करनी है। क्या करनी है? लाइन की इक्वेशन ड्रॉ करनी है। <clears throat> जो बच्चे अभी जुड़ रहे हैं भाई लाइक शेयर कर दीजिएगा, जितने बच्चे लाइक और जिनको कुछ भी पॉइंट समझ में नहीं आ रहा भाई स्टार्टिंग से आप देखिएगा तभी आप लोग session में समझ पाओगे। <clears throat> बेटा लेक्चर जो है वो आप लोगों के कितने होंगे इसका जवाब मैं आपको बताता हूँ। देखो एवरी वीक आप लोगों के 3 लेक्चर physics के होंगे, 3 लेक्चर आपके बायोलॉजी के होंगे, 3 लेक्चर आप लोगों के केमिस्ट्री के होंगे, यानी पर वीक आप लोगों की 9 क्लासेस होंगी। और क्लासेस का ड्यूरेशन वन आवर फिफ्टीन मिनट से लेकर वन आवर थर्टी मिनट्स तक रहेगा, ठीक है।
ठीक है भाई, ठीक है। अब देखो, अब हम क्या करते हैं, अब देखो हमारे पास लाइन तो ड्रॉ कर ली, लेकिन इक्वेशन ऑफ लाइन ड्रॉ करनी है तो हमने काम करते हैं, इसी लाइन में एक रैंडम पॉइंट ले लेते हैं। क्या लेते हैं, एक रैंडम पॉइंट लेते हैं, रैंडम पॉइंट ले लेते हैं। अब रैंडम पॉइंट लिया और इस पॉइंट के हमने कोऑर्डिनेट लिखे x कॉमा वाई। क्या लिखे, x कॉमा वाई, और इसको हमने क्या बोल दिया, ये जो पॉइंट लिया है, ये जो पॉइंट लिया है ये P है। अब एक बात बताओ, एक ही लाइन पर वो रैंडम पॉइंट है, तो मैं आपसे कहूं कि बेटा स्लोप बताइए, स्लोप ए बी, और एक और स्लोप आपको दिखाई दे रहा है स्लोप ए पी, क्या A P, slope A B, slope, slope ऐसे लिखिएगा, स्लोप ऑफ, यहां भी एक काम करते हैं, इसको उठाते हैं, सुंदर सा लिखते हैं स्लोप। भाई नोट्स बनाना सीख लीजिएगा, ए बी और ए पी। तो आपके दिमाग में क्वेश्चन नहीं आ रहा, सर एक ही लाइन पर है तो स्लोप तो इसका एक ही होगा, ये वाला स्लोप तो सेम ही होगा, स्लोप थोड़ी ना चेंज होगा। तो ठीक है, कोई बात नहीं, हम भी तो यही बात कह रहे हैं ना, हम भी तो यही कहना चाहते हैं, समझ लो अब बात को। जब स्लोप मेरा एक <clears throat> स्लोप जो है वो मेरा कुछ इस तरीके से, बेटा ध्यान एक, आ, आ, एक मिनट दीजिएगा, है ना, ठीक है। अभी यस बोले सर जादू हो गया, जादू है ना। <laughs> अरे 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 भाई लो आ गई लाइट यार। चलो अब हम क्या करते हैं, इस बात को हम समझ चुके हैं कि ए बी एक लाइन है, उसी लाइन पर हमने कोई रैंडम पॉइंट लिया है पी, तो slope A P, A B का स्लोप देखें तब भी सेम होगा और ए पी का स्लोप देखें तब भी सेम होगा। ए बी और ए पी दोनों स्लोप एक, एक दूसरे के इक्वल होंगे और यही हम लोग को हेल्प करेंगे। तो काम करते हैं, ए बी का स्लोप निकालते हैं, तो बेटा आप कहोगे सर वाई टू माइनस का वाई वन, इसको हम क्या लिख सकते हैं, एक्स टू माइनस का एक्स वन, यस और नो लिख सकते हैं ना भाई। अब देखो एपी की बात करें तो इसके लिए आप क्या कहो सर, एक्स वाई माइनस का वाई वन कर दो, क्या कर दो, वाई माइनस का वाई वन कर दो, और उधर एक्स माइनस का एक्स वन कर दो। ठीक है भाई कर दिया, कोई बात नहीं। लो किया ना? एक हमने क्या किया, पहले तो हमें ये वाला फंडा तो क्लियर था, अब देखो उसमें से x में से x1 minus किया, इधर हमने y में से y1 को माइनस किया, यही काम किया है ना। इतना तो मैं सिखा चुका हूं, जिनको भी एक बार में थोड़ा सा समझ में नहीं आ रहा तो भाई ट्रैक पर आपको आने के लिए session को दोबारा देखना होगा, ठीक है। चलिए थोड़ा सा आपको मेहनत करनी पड़ेगी, स्टार्टिंग में आप लोगों का एक बार फ्लो बन जाएगा, आप लोगों का लेवल सेट हो जाएगा, तो ये सारी चीजें आप लोगों के लिए आसान हो जाएंगी। बोले सर नहीं सर बायोलॉजी में तो सारी चीजें हमें समझ में आई, सर केमिस्ट्री में सारी चीजें समझ में आई। भैया physics है ये, और थोड़ी सी अप लेवल एडवांस physics है, आप लोगों के लेवल से ऊपर बढ़ के है, एनसीईआरटी लेवल से ऊपर बढ़कर है, तो यहाँ पर आपको मेहनत करनी पड़ेगी। सर हमें समझ में नहीं आ रहा, तो कोई बात नहीं भाई, दोबारा session देखो, समझ में आएगा, फिर भी दिक्कत आएगी हम आपके साथ अवेलेबल हैं, ठीक है। चलो तो स्लोप हमने कुछ इस तरीके से देखे, स्लोप देख लिए। अब देखो एक बात बताओ यार, सर क्या आपके लेक्चर की सीरीज देखने के लिए नाइन टेंथ का सिलेबस? नहीं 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 भाई, नहीं नहीं नहीं, आपको सिलेबस देखने के लिए कोई नाइन टेंथ का सिलेबस आना जरूरी नहीं है। हम शुरुआत ही कर रहे हैं, बिल्कुल बेसिक से पढ़ाएंगे, बिल्कुल बेसिक से पढ़ाएंगे, लेकिन आप लोगों का थोड़ा सा नाइन टेंथ देखो, पहले तो मेरी बात समझो, थोड़ा सा पॉइंट को समझिएगा कि नाइन टेंथ फाउंडेशन है बेटा, वो अलग चीज। भाई आप nsejs तो नाइन्थ में ही दोगे ना, nsejs या तो आप एट्थ में दे पाओगे, नाइन्थ में दे पाओगे, बहुत कम बच्चे होते हैं जो टेंथ में भी दे पाते हैं। लेकिन कोई बात नहीं, आपको सारी चीजें समझ में आएंगी आप लोगों को, ठीक है ना, आपको सारी चीजें समझ में आएंगी। जितने बच्चे मेरे साथ लाइव हैं यार, एक बार लाइक कर दो, लाइक शेयर जरूर करना है भाई यार, ठीक है ना, जैसे आपके फ्रेंड सर्कल में भी पता चल सके सभी को। वेरी गुड। चलो यार अब देखो, अभी हम लोग पीछे सीख कर आए ना सर, अभी अभी तो आपने सिखाया था क्या सर, इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको स्लोप एम लिख सकते हैं ना, तो लिख दो ना यार, क्या दिक्कत है, लिखो ना एम, इसको एम लिख दिया, इसको क्या लिखा y माइनस का y1 लिख दो, और इसको लिख दो x माइनस का x1 लिख दो। ओहो बस हो गया काम, हाँ इसका काम हो गया। अब इसको चलते हैं लेकर नेक्स्ट स्लाइड पर, क्या इसको नेक्स्ट स्लाइड पर लेकर चलते हैं, लिख लो भाई स्क्रीनशॉट वगैरह किसी को कुछ लेना है तो ठीक है। चलो एक काम करते हैं, हमने देखा m इक्वल्स टू x माइनस का x1, ऐसा कुछ था ना, ऐसा कुछ था ना, नहीं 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 गलत बोल रहा हूं सर, y था ऊपर, y था ना, क्या दिक्कत है, y माइनस का y माइनस का y1 था और नीचे था x का x1, ऐसे कुछ था सर, ऐसे कुछ था, ठीक है। अभी क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो सर, m x माइनस का x1 और this is the y minus का y1। भाई आ गया, बस इतना ही है, आगे आ गया आ गया आ गया, स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन आ गई, समझ लो बस। अब इसको आप क्या लिख सकते हो, this is the m x, इसको आप एम एक्स वन, इसको y माइनस का वाई वन, बस अरेंजमेंट कर लो, इस y को इधर ले आओ, एम एक्स, देखो इस <clears throat> नहीं एक काम करते हैं, थोड़ा सा आपके तरीके से करते हैं। सर क्या कर दिया क्या कर दिया ये तो हमें समझ में ही नहीं आया। हम एक काम करते हैं, इसको हमने लिखा एम एक्स और हमने इसको लिखा एम एक्स वन और इसको लिखा वाई वन और ये लिखा हमने वाई। अब बेटा इसको लेफ्ट बना दूं, इसको राइट बना दूं, कोई फर्क पड़ता है क्या? इस वाई वन को इधर लेके आया हूं अभी तक तो मैं, इस वाई को मैंने यहाँ लिखा, इसको एम एक्स लिख दिया और इसको एम एक्स वन प्लस का वाई वन, ठीक है, इतना समझ में आया। अब देखो बस गेम ओवर, इतना ही करना था। y equals to this is the m x और ये जो आप देख रहे हो ना, इसको हम लिख सकते हैं c। हाँ बोला सर ये क्या है c, ये कोई कांस्टेंट कांस्टेंट ना, ये c क्या है, c is the y intercept, c is the y intercept. Sir ये कौन सी कहानी निकल कर आ गई, अब ये कौन सी कहानी निकल कर आई है ना, ऐसा कुछ बोल रहे हो, ऐसा कुछ समझ में नहीं आया। एक मिनट दो यार। अब देखो, अब आप कहते हो कि सर यही तो स्ट्रेट लाइन है, यानी अब आपसे पूछी जाए y equals to m x plus का c, what is this? This is the equation of straight line. This is the equation of straight line. This is the equation of straight line. अब आप क्या कह सकते हो, नहीं समझ में आया किसी को, कोई पॉइंट नहीं समझ में आया तो पूछ लीजिएगा भाई। अब देखो भाई, अब देखो, अब m तो आप क्या लिख सकते हो, स्लोप लिख सकते हो, जिसमें हमने रिप्लेस किया था y2 माइनस का y1 से और x2 माइनस का x1 से, ये रिप्लेस किया था कुछ इस तरीके से। ये इक्वेशन ऑफ है। अब c को क्या कहते हैं, इसको कहते हैं y इंटरसेप्ट। क्या कहते हैं, वाई इंटरसेप्ट बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? वाई इंटरसेप्ट बोलते हैं। तो अब आप कहोगे सर ये वाई इंटरसेप्ट क्या है, ये कैसी इक्वेशन है, ये आपको याद नहीं बेटा, आपको ये याद नहीं रखनी है, आपको याद ये रखनी है। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा सर स्ट्रेट लाइन से कोई डायरेक्ट क्वेश्चन आता है क्या? नहीं आता। फिर क्यों पढ़ रहे हैं? पढ़ रहे हैं भाई, बस समझ लीजिए। चलो तो एक काम करते हैं, अब ये वाई इंटरसेप्ट क्या है वो थोड़ा सा समझना, बाकी की सारी चीजें हम नेक्स्ट में सीखेंगे। अब देखो वाई इंटरसेप्ट क्या है वो थोड़ा समझ लो बेटा। जैसे कोई एक लाइन है मेरे पास में, ये कोई कार्टेशियन प्लेन हमने लिया, क्या लिया? कार्टेशियन प्लेन लिया, this is the x, this is the y, ये हमने क्या लिया एक्स, ये दिस इज द वाई। अब इसमें इसको कार्टेशियन प्लेन को थोड़ा मैंने एक्सटेंड कर दिया। अब क्या करता हूं मैं, इस पॉइंट पर एक लाइन ड्रॉ कर देता हूं। क्या कर देता हूं? लाइन ड्रॉ कर दी मैंने। क्या कर दी? लाइन ड्रॉ कर दी। मान लीजिए इसमें कोई पॉइंट मेरे पास में ए है, ये पॉइंट, ये पॉइंट ए है मानकर चलिए, ये पॉइंट मेरे पास में बी है, या फिर मैं इस पॉइंट को ना भी कंसीडर करूं कोई फर्क नहीं पड़ता। ले, लेकिन ये वाई इंटरसेप्ट का मीनिंग क्या है? What is the meaning of y intercept? Y intercept का मीनिंग जो है उसको कहते हैं कि ये वाई एक्सिस पर किस पॉइंट पर लाइन कट कर रही है, यानी कि कटिंग दिस पॉइंट, इस पॉइंट को देखो, cutting the y axis, cutting the y axis, इसको हम लोग क्या कहते हैं? वाई इंटरसेप्ट। वाई इंटरसेप्ट क्या कहते हैं इसको? कहते हैं वाई इंटरसेप्ट। अब लेकिन ये पॉइंट कैसे है मैं उसको समझाऊंगा अभी आप लोगों को नेक्स्ट क्लास में, यहीं से हम कंटिन्यू करेंगे। नेक्स्ट क्लास जो होगी वो इसी टॉपिक से कंटिन्यू होगी। और इस पॉइंट पर आप लोग देखोगे ये जो पॉइंट है, जिस पॉइंट पर है ना, जिस पॉइंट पर ये कट कर रही है, इसको कहते हैं एक्स इंटर, इंटरसेप्ट। क्या कहते हैं इसको? कहते हैं एक्स इंटरसेप्ट। एक होता है हमारा वाई इंटरसेप्ट, दूसरा होता है एक्स इंटरसेप्ट। यानी कि ए पॉइंट, सॉरी वाई एक्सिस पर जिस लाइन जो है वो वाई एक्सिस पर जहां कट कर, कट करती है उसको कहते हैं वाई इंटरसेप्ट, और एक्स एक्सिस पर जहां कट करती है उसको कहते हैं एक्स इंटरसेप्ट। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आया होगा। यदि इसमें कोई आप लोगों को कंफ्यूजन है तो वो पूछ लीजिए, आप लोगों को कोई भी कंफ्यूजन है तो वो पूछ लीजिए।
अब देखो, अब आपसे पूछी जाए एक पॉइंट और हम आपको एक्स्ट्रा बता देते हैं जिसपे आपको घर से भी मेहनत करनी, भाई नोट्स मेंटेन करिएगा। अगर मैं आपसे इस पॉइंट के, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट पूछूं तो आप क्या कहोगे? सर इसको हम जीरो कॉमा वाई लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? जीरो कॉमा वाई लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? जीरो कॉमा वाई। अब जीरो कॉमा वाई इक्वल्स टू देखो इक्वेशन क्या सीखी आपने, एम एक्स प्लस सी। क्या सीखी? एम एक्स प्लस सी। तो अब बेटा एक बात बताओ, यहां पर x की वैल्यू क्या है? x की वैल्यू जीरो, तो y equals to m multiplied by zero, this is the c। तो y इक्वल्स टू क्या आ गया सर जी? c आ गया। क्या आ गया? Y इक्वल्स टू c आ गया। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा, अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर जी ये तो आपने समझा दिया कि y इक्वल्स टू c, यानी कि y इंटरसेप्ट जब भी हमारी m सॉरी x पर वैल्यू जीरो होगी तो y इंटरसेप्ट के इक्वल होगा। चलो ये बात तो समझ में आई, लेकिन हमें ये वाला पॉइंट भी समझाओ। कौन सा वाला पॉइंट समझाओ? कि इसको हम कैसे लिखें, इसको आपने c कैसे लिख दिया। ये आप लोगों का होमवर्क है। नेक्स्ट क्लास में मैं आप लोगों को इसी पॉइंट से कंटिन्यू करूंगा, इसको एक बार रिवाइज कराऊंगा और इसी के आगे हम लोग अपना सीरीज कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, I hope आप लोगों को आज सारी चीजें समझ में आई। अगर जिसको नहीं समझ में आई हो तो यार पूछ लीजिएगा। थोड़ा सा आप लोगों को आ, किसी को कोई चीज नहीं समझ में आई हो तो यार पूछिएगा जरूर, किसी को समझ में नहीं आई हो तो पूछिएगा जरूर। ठीक है, उम्मीद करता हूं सभी को सारी चीजें समझ में आई है। लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा यार। ठीक है, हाँ तो भाई किसका तुम्हारा नाम जेई शॉर्ट्स, अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आई है ना, कोई पॉइंट ऐसा है जो मिस कर रहा है आपको, जो चीज़ समझ में नहीं आई है। Hello Shivesh, Shivesh hello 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 भाई शिवेश, क्या ओल्ड स्टूडेंट हो यार? लाइक शेयर करना मत भूलिएगा, जितने बच्चे देख रहे हैं ना सारे बच्चे लाइक जरूर करके जाएंगे ना, ठीक है। और जिनको थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ है कोई बात नहीं, it is okay, no problem, no problem. आप लोग इसको रिपीट करिएगा, सारी चीज़ें समझ में आएंगी आपको, ठीक है। और कोई कंफ्यूजन है तो बता दो भाई, मैं अभी चैट में आपके साथ अवेलेबल हूँ। सर क्लास ड्यूरेशन कितना है भाई? वन, वन आवर फिफ्टीन मिनट से लेकर वन आवर थर्टी मिनट्स तक आप लोगों के session रहेंगे एवरीडे, ठीक है। और किसी का कोई क्वेश्चन है तो पूछ लो भाई, अभी मैं हूँ, अभी हूँ, किसी का कोई क्वेश्चन है तो पूछ लो।
सर इससे आईओक्यूएम लेवल बन जाएगा। किससे बेटा? आईओक्यूएम का तो बेटा अलग अलग क्लासेस चल रही है ना, PJ sir, Ajay sir classes आपकी लेंगे ना आईओक्यूएम की, तो यहाँ तो सर चैप्टर के नोट्स मिलेंगे। भाई जो मैं लिखा रहा हूँ सब नोट करते जाओ, मैं जो चीज़ आपको लिखा रहा हूँ ना क्लास में डिट्टो वैसे ही नोट्स बना, बनते, बनाते जाओ आप लोग, जो चीज़ लिखा रहा हूँ वैसे ही नोट्स बनाते जाओ। और बताओ, और किसी का कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी? सर पीडीएफ, पीडीएफ यार, पीडीएफ के लिए आपको, हम्म, हमारे साथ प्लस पर जुड़ना पड़ेगा। सर इससे फुल स्कोर हो जाएगा बेटा? हाँ बिल्कुल होगा, आप पूरा स्कोर कर पाओगे। हमारा पूरा कोशिश रहेगा आपको बेस्ट टू बेस्ट कंटेंट आपको देना, जिससे कि आपका आ, हाँ बिल्कुल लीव कर सकते हो। I am also ending the session right now. ठीक है, चलिए मिलते हैं आप लोगों के साथ अगले session में नेक्स्ट डे। कल आप लोगों की केमिस्ट्री क्लास होगी, नेक्स्ट डे बायोलॉजी, एंड फिर उसके बाद सेम जैसे ही, यानी कि टीटीएस में मेरी आपकी क्लास रहेंगी। Thank.